Allopathic system में Aspirin को हम लोग वंडर ड्रग या मिरेकल ड्रग के रूप में जानते हैं। Aspirin पिछले 250 साल से यूज हो रहा है एज ए पेन किलर। हम लैब्स के अंदर बहुत सारे न्यू ड्रग मॉलिक्यूल्स को सिंथेसाइज किए, लेकिन इन 250 साल में कोई भी ऐसा ड्रग मॉलिक्यूल डेवलप नहीं हो पाया जिसे हम कह सकें it is superior to aspirin as a pain killer. Chemically aspirin acetyl salicylic acid है, जो कि सैलिसाइलेट्स कंपाउंड है। ये जो सैलिसाइलेट्स हैं ये हमारे प्लांट्स में पाई जाती हैं। वेजिटेबल्स, वेरियस फ्रूट्स, ट्रीज के अंदर ये सैलिसाइलेट्स पाई जाती हैं। इन एंशिएंट एज जो वहाँ के रेसिडेंट्स होते थे वो विलो ट्री का यूज़ करते थे या विलो ट्री बार्क का यूज़ करते थे एज ए पेन किलर, कि पूरे दिन की थकावट उनकी दूर हो जाया करती थी इस विलो ट्री के बार्क को कंज्यूम करने के बाद। तो ये जो Aspirin है, ये Aspirin हम कह सकते हैं it is a prototype drug under non steroidal anti inflammatory drugs. और जब हम यहाँ वर्ड यूज कर रहे हैं दैट इज द प्रोटोटाइप, इसका मतलब क्या होता है कि वैसा ड्रग या ग्रुप ऑफ ड्रग्स जिसकी Mechanism of Action सिमिलर हो, मोड ऑफ एक्शन सिमिलर हो या उनका केमिकल स्ट्रक्चर सिमिलर हो, तो उन ड्रग्स के अंदर जित उस ग्रुप में जो मेन ड्रग होगा जिसका सबसे ज़्यादा इफेक्ट होंगे उस ड्रग को हम लोग कहेंगे it is the prototype drug. और इस non steroidal anti inflammatory drugs category के अंदर जो Aspirin है, इस Aspirin को हम लोग प्रोटोटाइप ड्रग कहते हैं। यहाँ तक कि NSAIDs के अंदर मीन्स जो non steroidal anti inflammatory drugs है, इनके अंदर जितने भी ड्रग मॉलिक्यूल आते हैं उन सभी मॉलिक्यूल का एक कॉमन नाम हम दे सकते हैं कि it is aspirin like drugs. तो आइए थोड़ा सा हम लोग जानते हैं इस Aspirin के हिस्ट्री के बारे में, उसके बाद हम लोग अपने pharmacology को स्टार्ट करेंगे कि what is the pharmacology of aspirin.
जब हम इसकी हिस्ट्री को देखते हैं तो ऐसा पाते हैं कि जो इजिप्ट के अंदर एंशिएंट सिविलाइजेशन थी वो विलो ट्री का यूज करती थी as a pain killer, willow tree bark का यूज करती थी as a pain killer. Hippocrates जिसे हम लोग कहते हैं he is the first physician of under the allopathic system, वो भी रिकमेंड करते थे विलो ट्री लीफ को to use it as a pain killer और as a antipyretic. In 1876 ये पता लगाया गया कि जो विलो ट्री बार्क है उसका जो एक्सट्रैक्ट है उस एक्सट्रैक्ट के अंदर एक केमिकल पाई जाती है और उस केमिकल का नाम है it is the Salicin. और ये जो Salicin है, this salicin is responsible as a pain killer और as a antipyretic effect of the willow tree. In 1897 Bayer's pharmaceuticals ने एक मॉलिक्यूल को सिंथेसाइज किया और उस मॉलिक्यूल का केमिकल नाम था that was the acetyl salicylic acid. और बेयर्स ने इस Acetyl Salicylic Acid का एक अपनी तरफ से एक ब्रांड नेम या एक ट्रेड नेम दिया और वो ट्रेड नेम था हमारा that is the Aspirin. Means कि aspirin is the not a chemical name of the acetyl salicylic acid और it is not a synonym of the acetyl salicylic acid. It is a brand name और it is a trade name of the Bayer pharmaceuticals. लेकिन Aspirin का इतना ज़्यादा कॉमनली यूज़ किया गया, इतना ये पॉपुलर ड्रग हो गया कि Aspirin को हम लोग ये समझने लगे कि aspirin is the synonym of the acetyl salicylic acid. यदि हम कहीं वर्ड यूज करते हैं Aspirin तो हम क्या डिनोट कर रहे हैं कि it is a acetyl salicylic acid. और ये जो Aspirin थी, इस Aspirin का जो नॉमेनक्लेचर बेयर्स ने किया उसमें ये तीन वर्ड्स का यूज किया गया, तीन वर्ड्स को मिक्स किया गया। एक का नाम दिया गया ए, दूसरा है word that is the aspirin और तीसरा वर्ड है दैट इज द इन, और not sorry it is a, first is the A, second word is the aspir and third one is the in. और इन तीनों वर्ड को मिला करके एक वर्ड बनाया गया जिसका नाम दिया गया Aspirin. यहाँ पे जो ए वर्ड है, this A word stand for acetyl, this A word stand for the acetyl. Aspir एक प्लांट का नाम है जो प्लांट का यूज किया गया था to synthesize the acetyl salicylic acid.
और जो इन वर्ड हम यूज़ करते हैं, ये इन वर्ड एक कॉमन प्रीफिक्स है जो हम ड्रग के नाम के साथ अटैच कर देते हैं और तीनों को मिलाकर एक नाम बनाया बेयर्स ने और उसका नाम दिया गया it is the aspirin. Means कि जो बेयर्स ने aspirin नाम दिया, it is the trade name of the acetyl salicylic acid. Up to 1971 किसी को ये मालूम नहीं था कि जो ये aspirin है या जो Acetyl Salicylic Acid है या जो सैलिसाइलेट्स हैं उसका क्या Mechanism of Action है एज ए पेन किलर और एज ए Antipyretic. इन 1971 में ये एक इन्वेंशन हुई, एक पता लगाया गया, एक डिस्कवरी की गई कि हमारे बॉडी के अंदर एक केमिकल पाई जाती है प्रोस्टाग्लैंडीन, और ये जो प्रोस्टाग्लैंडीन है यही prostaglandin is responsible for the pain, fever and inflammation inside the human body. जब इसका फर्दर स्टडी किया गया तो ये पाया गया कि Acetyl Salicylic Acid इसी प्रोस्टाग्लैंडीन के सिंथेसिस को ब्लॉक करती हैं, सिंथेसिस को इनहिबिट करती हैं, और जब हमारे बॉडी में प्रोस्टाग्लैंडीन सिंथेसाइज नहीं होंगी तो हमारी बॉडी का के अंदर पेन महसूस नहीं होगा, बॉडी में फीवर डेवलप नहीं होंगी और बॉडी के अंदर इन्फ्लामेशन नहीं होगा। हम लोग प्रोस्टाग्लैंडीन के बारे में डिटेल स्टडी कर चुके हैं कि प्रोस्टाग्लैंडीन का बायोसिंथेसिस कैसे होता है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं कि प्रोस्टाग्लैंडीन का क्या फिजियोलॉजिकल इफेक्ट है, क्या फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट है और हमारे बॉडी के अंदर ये किस तरह से इसकी सिंथेसिस होती है। अब आइए हम लोग ये जानते हैं कि जो aspirin है वो aspirin वंडर ड्रग के रूप में क्यों जाना जाता है, मिरेकल ड्रग के रूप में क्यों जाना जाता है। ये तो हम जान चुके हैं कि aspirin का थ्री यूज है, वो हमारी है anti-Inflammatory agent, Antipyretic agent and Analgesic agent. इसके अलावा aspirin एक और तरह से यूज किया जा सकता है, that is it prevent blood clotting inside the bloods, blood vessels, कि ब्लड वेसल्स के अंदर ये blood clotting को प्रिवेंट करता है। एक्चुअल में it is anti platelets drug. Anti platelets means कि जो हमारी बॉडी के अंदर थ्रोम्बोसाइट्स हैं, हमारी बॉडी के अंदर जो प्लेटलेट्स हैं, उन प्लेटलेट्स को ये क्लॉट नहीं होने देता, आपस में एक दूसरे से स्टिक नहीं करने देता और प्लेटलेट्स फ्रीली हमारी ब्लड के अंदर मूव करती रहती हैं और हम कह सकते हैं कि इस तरह से it act as a anti clotting agent inside the blood vessels. तो चूँकि इसके अंदर एंटी क्लॉटिंग इफेक्ट होता है तो it is useful to prevent heart attack in the human being. Means जो हमारी कार्डियोवास्कुलर सिस्टम है उसमें हार्ट अटैक हो या इस्केमिक स्ट्रोक हो, इन सभी को ये प्रिवेंट करता है। इस, इस, इसे, इसे हम यूज़ कर सकते हैं एज ए प्रोफाइलैक्टिक एजेंट। और जो फिफ्थ यूज है that is it block और it reduce risk of cancer in the bowel, stomach, oesophagus and cancer. कि बॉडी के कैंसर मतलब हमारी जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट है उस गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के अंदर जो कैंसर डेवलप होती हैं या ओएसोफेगस में या स्टमक में या हमारे लार्ज intestine में, उनकी जो कैंसर्स हैं उन कैंसर्स होने की जो रिस्क है उस रिस्क को हमारा ये Acetyl Salicylic Acid या जो Aspirin है उसे कम करती हैं, उसे डिक्रीज करती हैं। तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि Aspirin हमारे बॉडी में एक वंडर ड्रग है और एक मिरेकल ड्रग के रूप में काम करता है। Aspirin एक ऐसा सिंथेटिक कंपाउंड है जो नेचुरल सैलिसाइलेट्स से बेटर है। नेचुरल सैलिसाइलेट्स से, नेचुरल सैलिसाइलेट्स से बेटर पेन किलर या as a Anti-Inflammatory agent work करता है। ये कैसे उनसे बेटर है हम लोग आगे इसका डिस्कशन करेंगे। तो आइए, आप सभी का स्वागत है। हम लोग शुरू करते हैं regarding pharmacology of the aspirin. सबसे पहले हम लोग जानने की कोशिश करेंगे regarding mechanism of the aspirin कि Aspirin हमारे बॉडी के ऊपर किस तरह से एक्ट करता है। हम ये जान चुके हैं कि Aspirin एक Analgesic ड्रग है, एक Antipyretic है, ये Anti-Inflammatory है। इसके अलावा वो एंटी थ्रोम्बिक भी है, एंटी प्लेटलेट्स भी, एंटी प्लेटलेट्स क्लॉटिंग एजेंट भी है। लेकिन अभी हम लोग इन तीनों पे कंसंट्रेट करते हैं कि किस तरह से Analgesic इफेक्ट को प्रोड्यूस कर रहा है, ये किस तरह से Antipyretic इफेक्ट को प्रोड्यूस कर रहा है और किस तरह से ये Anti-Inflammatory मीन्स स्वेलिंग को कम कर रहा है। हम जान चुके हैं कि बॉडी के अंदर प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसाइज होती है और यही प्रोस्टाग्लैंडिन हमारे बॉडी में फीवर, पेन और इन्फ्लामेशन प्रोड्यूस करता है।
और ये जो प्रोस्टाग्लैंडिन की सिंथेसिस है वो ब्रेन के अंदर हाइपोथैलेमस में होती है और पेरिफेरल जो टिश्यूज़ हैं उन पेरिफेरल टिश्यूज़ के अंदर इन प्रोस्टाग्लैंडिन्स को सिंथेसाइज, सिंथेसिस होगा। जो प्रोस्टाग्लैंडिन हाइपोथैलेमस के अंदर सिंथेसाइज होगा या जो प्रोस्टाग्लैंडिन हाइपोथैलेमस के अंदर एंटर करेगा वो प्रोस्टाग्लैंडिन हमारे बॉडी में फीवर प्रोड्यूस करता है। मीन्स बॉडी का जो टेम्परेचर होगा वो इस बॉडी के टेम्परेचर को इंक्रीज करता है। वहीं पर वो वैसा प्रोस्टाग्लैंडिन जो प्रोस्टाग्लैंडिन हमारे पेरिफेरल सिस्टम में, पेरिफेरल सेल्स के अंदर एंटर करेंगी, वो प्रोस्टाग्लैंडिन हमारे बॉडी में इन्फ्लामेशन, स्वेलिंग और पेन प्रोड्यूस करती हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि जो Aspirin है वो Aspirin इस प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को ब्लॉक करेगा तो उस कंडीशन में हमारे बॉडी के अंदर पेन, फीवर और इन्फ्लामेशन इन सभी को ये कंट्रोल कर लेगा। आइए हम लोग थोड़ा सा इसी प्रोस्टाग्लैंडिन के बायोसिंथेसिस को रिवाइज करते हैं ताकि हमें ये समझने में आसानी हो कि Aspirin किस तरह से हमारे बॉडी के ऊपर एक्शन प्रोड्यूस करता है। यहाँ पे हम फ्लो चार्ट में देख सकते हैं कि हमारे बॉडी के अंदर एराचिडोनिक एसिड रिलीज होती है। हमारी बॉडी के अंदर जो फॉस्फो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, हमारी बॉडी के अंदर जो सेल मेम्ब्रेन है, उन सेल मेम्ब्रेन, वो cell membrane phospholipid in nature होती हैं, मीन्स वो लिपिड्स की बनी हुई होती हैं, it is lipoidal in nature. और यहाँ पे जो लिपिड है उनमें से एक लिपिड या एक, अ, लिपिड है जिसका नाम है एराचिडोनिक एसिड। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं वर्ड यूज़ कर रहा हूँ लिपिड और जो कंपाउंड का नाम बोल रहा हूँ वो हमारा है एराचिडोनिक एसिड। हम सभी जानते हैं कि जो लिपिड्स हैं वो फैटी एसिड्स की बनी हुई होती हैं, मीन जो फैटी एसिड्स है वो आपस में यूनाइट होकर जिस कंपाउंड का, जिस मटेरियल को सिंथेसाइज या जिस मटेरियल को फॉर्म करती हैं उसे हम कहते हैं लिपिड। और उन्हीं फैटी एसिड्स में से एक फैटी एसिड है एराचिडोनिक एसिड। जब कभी हमारे सेल मेम्ब्रेन पे कोई भी mechanical stimuli, physical stimuli, chemical stimuli या टॉक्सिक स्टिमुलाई अटैक करता है, उस कंडीशन में हमारे सेल मेम्ब्रेन के अंदर एक एंजाइम रिलीज होती है और उस एंजाइम का नाम है it is the phospholipase. Means वैसा एंजाइम जो फॉस्फोलिपिड के ऊपर काम कर रहा है उस एंजाइम का नाम दिया गया फॉस्फोलाइपेज और इसे एक स्पेशल नाम दिया गया फॉस्फोलाइपेज ए टू। ये फॉस्फोलाइपेज ए टू फॉस्फोलिपिड्स के अंदर के एराचिडोनिक एसिड को रिलीज करती हैं और ये एराचिडोनिक एसिड सेल से रिलीज हो जाएंगे।
जैसे ही ये एराचिडोनिक एसिड सेल से रिलीज होंगी उसके ऊपर दूसरा एंजाइम एक्ट करेगा जिसे हम कहते हैं कॉक्स, और इसे हम लोग दो ग्रुप में डिवाइड करते हैं, कॉक्स वन एंड कॉक्स टू। और ये जो कॉक्स वन और कॉक्स टू है ये एराचिडोनिक एसिड को प्रोस्टाग्लैंडीन के रूप में कन्वर्ट कर देती हैं, प्रोस्टाग्लैंडीन के रूप में इसे चेंज कर देंगे। अब जो प्रोस्टाग्लैंडीन है ये प्रोस्टाग्लैंडीन डिफरेंट टाइप्स की होती हैं और ये अलग-अलग प्रोस्टाग्लैंडीन्स का अलग-अलग इफेक्ट होगा, लेकिन हमें कंबाइन कह सकते हैं जो मेन इफेक्ट है कि these prostaglandins produce fever, pain and swelling inside the human body. अब जो हमारा ये Aspirin है, जो या जो हमारी जो Salicylic Acid है, ये Aspirin या Salicylic Acid इन कॉक्स एंजाइम्स को ब्लॉक कर देंगे। ब्लॉक कैसे करेंगे कि कॉक्स एंजाइम के साथ ये रिएक्ट करेंगे और रिएक्ट करने के बाद क्या होगा कि ये कॉक्स एसिटाइल कॉक्स के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा। और जब ये कॉक्स एसिटाइल कॉक्स के रूप में कन्वर्ट हो जाएंगी तो ये कॉक्स इनएक्टिव हो जाएंगी और जब वो इनएक्टिव होंगी तो उस कंडीशन में हमारे बॉडी में प्रोस्टाग्लैंडीन का सिंथेसिस नहीं होगा, प्रोस्टाग्लैंडीन के सिंथेसिस ब्लॉक हो जाएंगे। और जब प्रोस्टाग्लैंडीन नहीं बनेंगी तो ऑटोमेटिकली हमारी बॉडी के अंदर पेन, फीवर और इन्फ्लामेशन प्रोड्यूस नहीं होगा। तो इस तरह से हम लोगों ने ये देखा कि ये जाना कि जो Aspirin है वो Aspirin किस तरह से as a antipyretic, as a anti-Inflammatory and as a Analgesic work कर रही हैं। आप यहाँ पे आप देख रहे होंगे स्लाइड में लिखा हुआ है कि जो एराचिडोनिक, जो हमारी को-, अ, अ, जो, अ, Acetyl Salicylic Acid है वो कॉक्स के साथ, एराचिडोनिक एसिड के साथ कंपीट करती हैं और कंपीट करने के बाद ये कॉक्स के साथ कंबाइन कर लेंगे। और जब ये कॉक्स के साथ कंबाइन करेंगे तो वो कॉम्बिनेशन जो होगा that will be the irreversible, means वो कॉक्स दोबारा किसी भी एराचिडोनिक एसिड के ऊपर अपना एक्शन प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा। और जब ये इरिवर्सिबली ये उससे कंबाइन हो जाएंगी तो जो कॉक्स होंगी वो कॉक्स क्या हो जाएंगे हमारी इनएक्टिव हो जाएंगी। यहाँ देखिए रिएक्शन हम लोग देख रहे हैं कि Acetyl Salicylic Acid कॉक्स के साथ कंबाइन किया और ये एसिटाइलेटेड कॉक्स और सैलिसाइलेट्स को सिंथेसाइज किया। और जब एसिटाइल, एसिटाइलेटेड कॉक्स होंगी, ये acetylated COX will be an inactive enzyme and it cannot convert the arachidonic acid into the prostaglandins. इसके अलावा जो ये सैलिसाइलेट्स हैं, ये सैलिसाइलेट्स क्या करती हैं कि जो हमारी नर्व एंडिंग्स हैं जिसके द्वारा हमें पेन का परसेप्शंस होता है, दर्द का दर्द महसूस करता है, उस नर्व एंडिंग्स के सेंसिटाइजेशन को प्रिवेंट करती हैं। हम जान गए कि जब प्रोस्टाग्लैंडिन्स नहीं बनेंगी एक्चुअल में ये जो प्रोस्टाग्लैंडिन्स होती हैं, ये प्रोस्टाग्लैंडिन्स हमारे नर्व एंडिंग्स को सेंसिटाइज कर देती हैं और जिससे हमारी जो पेन परसेप्शंस है वो पेन परसेप्शंस इंक्रीज हो जाता है। अब यहाँ पे क्या हुआ कि कॉक से कंबाइन कर लिया, कॉक से कंबाइन करने के बाद प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं बनी, मतलब हम कह सकते हैं कि जो सैलिसाइलेट्स हैं या जो Aspirin है वो Aspirin हमारे नर्व एंडिंग्स को सेंसिटाइज होने से प्रिवेंट कर रही हैं, उसको सेंसिटाइजेशन को वो ब्लॉक कर रही हैं। दूसरा कि ये जो, अ, प्रोस्टाग्लैंडिन, जो हमारी, अ, प्रोस्टाग्लैंडिन है, इट, इसकी सिंथेसिस थैलेमस या हाइपोथैलेमस में भी नहीं होगी। और हम जान चुके हैं कि जो हाइपोथैलेमस है it act as a thermo regulator और it act as a thermostat of the body. Means कि हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो टेम्परेचर इसी हाइपोथैलेमस के द्वारा, जो ब्रेन का एक पार्ट है, उसके द्वारा कंट्रोल होगा। थर्मोस्टेट वर्ड समझते होंगे, जैसे आपके घर के अंदर इलेक्ट्रिकल अप्लायंस होंगे, जैसे ओवन है, गीज़र है, या आप अपने लैब के अंदर देखा होगा कि ओवन है, वहाँ पर एक थर्मोस्टेट लगी होती है जो टेम्परेचर को कंट्रोल करती हैं। ठीक इसी तरह का थर्मोस्टेट हमारी बॉडी में भी होता है जो हमारे बॉडी के टेम्परेचर को कंट्रोल करेगा और उस हम लोग नाम देते हैं इट इज़ द हाइपोथैलेमस, उस पार्ट को हम लोग नाम देंगे इट इज़ हाइपोथैलेमस। मीन्स कि प्रोस्टाग्लैंडिन हाइपोथैलेमस के सेंसिटाइजेशन को, हाइपोथैलेमस के स्टिमुलेशन को भी ब्लॉक कर देंगी। नतीजा क्या होगा कि हमारी जो बॉडी टेम्परेचर है वो बॉडी टेम्परेचर नॉर्मल हो जाएंगी। अब यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली है कि जो Aspirin है वो हाइपोथैलेमस को कंट्रोल करती हैं, मीन्स हमारे बॉडी के टेम्परेचर को डिक्रीज करेंगी, लेकिन हमारी बॉडी का टेम्परेचर जब नॉर्मल स्टेज पे आ जाएगा, जैसे हमारी बॉडी का अंदर नॉर्मल टेम्परेचर होता है दैट इज़ द 37 डिग्री सेल्सियस, तो अब ये Aspirin हमारे बॉडी के टेम्परेचर को 37 डिग्री सेल्सियस से नीचे नहीं ले जाएगा। मीन्स जब नॉर्मल स्टेज में आ जाएंगी उसके बाद Aspirin का इफेक्ट क्या होगा, वो खत्म हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि Aspirin किस तरह से एक्ट करती हैं as a Analgesic, Antipyretic and Anti-Inflammatory. अब जो इसका फोर्थ इफेक्ट था that, that was as a to, या टू ब्लॉक और to inhibit synthesis of the या एग्रीगेशन ऑफ द प्लेटलेट्स, कि प्लेटलेट्स को ये एग्रीगेट नहीं होने देगा, प्लेटलेट्स को एक साथ एक जगह इकट्ठा नहीं होने देगा। जैसे आप डायग्राम में देख रहे होंगे कि यहाँ पे जो प्लेट, ये सारी हमारी प्लेटलेट्स हैं, ये प्लेटलेट्स ब्लड के अंदर मूव कर रही हैं, फ्रीली मूव कर रही हैं, और जब ये फ्रीली मूव करेंगी तो उस समय ब्लड की क्लॉटिंग नहीं होगी। लेकिन यदि वहाँ पे प्रोस्टाग्लैंडिन्स आ गई या वहाँ पे कोई भी चेंजेज हुआ तो ये जो हमारी, अ, थ्रोम्बोसाइट्स थी या जो हमारी प्लेटलेट्स थी, ये प्लेटलेट्स आपस में एग्रीगेट हो जाएंगी, आपस में एक्यूमुलेट हो जाएंगी और वहाँ पे वो क्लॉटिंग बना देंगी। मीन्स हम कह सकते हैं कि जो ब्लड होगा उस ब्लड की विस्कोसिटी जो होंगी वो विस्कोसिटी इंक्रीज हो जाएंगी। तो जो हमारा Aspirin है it act as a blood thinner, कि ये ब्लड को थिन करने में हेल्प करता है, ब्लड के विस्कस होने में हेल्प करेगा, विस्कस, विस्कोसिटी को कम करने में हेल्प करेगा। और नतीजा क्या होगा कि जो इसके कारण जो ब्लड होंगी वो ब्लड फ्रीली हमारी ब्लड वेसल्स के अंदर फ्लो करती रहेंगी और किसी तरह का कोई heart अटैक या हार्ट ब्रेन या जो कोई भी, अ, स्ट्रोक इफेक्ट नहीं आएगा। अब हमने ये तो जान लिया कि प्रोस्टाग्लैंडिन के सिंथेसिस को ब्लॉक कर रहा है, लेकिन वो एक और एंजाइम होता है जिसे हम कहते हैं थ्रोम्बोक्सिन। इस एंजाइम का नाम है थ्रोम्बोक्सिन। और ये जो थ्रोम्बोक्सिन रिलीज हुआ तो उस कंडीशन में हमारे बॉडी के अंदर जो प्लेटलेट्स होती हैं वो प्लेटलेट्स अब फ्रीली मूव नहीं करेंगी, वो एक दूसरे से क्लॉट कर जाएंगी, एक दूसरे से स्टिक हो जाएंगी और स्टिक होने के उससे वो ब्लड के विस्कोसिटी को इंक्रीज कर देंगी और ब्लड के फ्लो को वो ऑब्स्ट्रक्ट करेंगे। जिस तरह से हमारी बॉडी प्रोस्टाग्लैंडिन को सिक्रीट करती है, अ, on stimulation from the any physical, mechanical या केमिकल या टॉक्सिक इंजरी, ठीक उसी तरह से हमारी बॉडी थ्रोम्बोक्सिन को भी सिंथेसाइज करती है on response to the mechanical, physical, chemical और toxic injury to the cells. आइए हम लोग देखते हैं इस फीसी फ्लो चार्ट से कि वो किस तरह से हमारी Aspirin इस थ्रोम्बोक्सिन को ब्लॉक करता है। आप इस फ्लो चार्ट में देख रहे होंगे कि इन नॉर्मल कंडीशन फॉस्फोलिपिड्स होंगी, यदि वहाँ पे कोई स्टिमुली आई तो फॉस्फोलिपिड से एराचिडोनिक एसिड सिक्रीट होंगी। एराचिडोनिक एसिड के ऊपर कॉक्स इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा और प्रोस्टाग्लैंडिन्स बनाएगा और ये प्रोस्टाग्लैंडिन्स फिर दो पार्ट में डिवाइड हो जाएंगी, एक जो होंगी जो थ्रोम्बोक्सिन को सिंथेसाइज करेंगी और दूसरा होंगी जो डिफरेंट प्रोस्टाग्लैंडिन्स को सिंथेसाइज करेंगी। अब जब यहाँ पे, अ, इस Aspirin ने इस कॉक्स को ब्लॉक कर दिया, इसका मतलब क्या हुआ कि अब हमारे ब्लड में या हमारे बॉडी में न तो थ्रोम्बोक्सिन का सिंथेसिस हो रहा है और न ही प्रोस्टाग्लैंडिन्स का सिंथेसिस हो रहा है। और जब ये दोनों को ब्लॉक करेंगी, मीन्स थ्रोम्बोक्सिन को भी ब्लॉक करेंगी, उसका नतीजा क्या होगा कि it will act as a anti thrombic effect या एंटी थ्रोम्बिक एजेंट। तो हम लोगों ने ये जाना कि हमारे इस Aspirin का क्या Mechanism of Action है। अब हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, that is the pharmacokinetic, कि हमारे बॉडी के ऊपर Aspirin का किस तरह से एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म और एक्सक्रीशन होता है।
यहाँ पर भी Aspirin एक एक्सेप्शन के रूप में काम करता है। आप थोड़ा सा रिवाइज करें, अपने न-, ए, पीछे क्लास को याद करें तो वहाँ जब हम लोगों ने जनरल pharmacology स्टडी किया था तो वहाँ पे हम लोगों ने एक थ्योरी स्टडी की थी रिगार्डिंग एब्जॉर्प्शन कि जो ड्रग अनआयोनाइज्ड ड्रग होंगी उन आयोनाइज्ड ड्रग का एब्जॉर्प्शन फास्ट होगा compare to the ionized drug. ये एक जनरल प्रिंसिपल है कि अनआयोनाइज्ड ड्रग का एब्जॉर्प्शन रैपिड होता है, फास्ट होता है, क्विक होता है compare to the ionized drug. अब ये जो हमारा Aspirin है, ये Aspirin एसिडिक इन नेचर है, जिसका नाम ही है acetyl salicylic acid, means it is acid है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये एसिड है तो जब ये stomach के अंदर रहेगा, stomach के एसिडिक मीडियम में रहेगा तो वहाँ पर ये अनआयोनाइज्ड स्टेट में होगा। और जब ये intestine के अंदर एंटर करेगा जहाँ अल्कली मीडिया है, वहाँ पर क्या होगा कि चूंकि ये एसिडिक है तो अल्कली मीडिया में ये आयोनाइज्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब क्या हुआ कि as per our principle of absorption, as per the theory of absorption, जो Aspirin होगा इसकी एब्जॉर्प्शन stomach से होनी चाहिए compare to the small intestine या intestine. मीन्स कि stomach में इसका एब्जॉर्प्शन फास्ट होना चाहिए और, अ, intestine में इसका एब्जॉर्प्शन स्लो होना चाहिए। लेकिन जस्ट इसका अपोजिट हम पाते हैं, हम ये देखते हैं कि जो Aspirin है उसका एब्जॉर्प्शन stomach में स्लो है, वहाँ पे ये अनआयोनाइज्ड फॉर्म में है लेकिन वहाँ पर इसका एब्जॉर्प्शन स्लो है। वहीं पर जब ये ड्रग intestine में एंटर करता है जहाँ ये आयोनाइज्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर भी वहाँ पर इसका एब्जॉर्प्शन फास्ट है। मीन्स ये कॉन्ट्राडिक्टरी हो गई, uh, to the our principle of the drug absorption from the GIT। अब ऐसा क्यों होता है, आइए हम लोग इसके रीजन को जानने की कोशिश करते हैं। क्या होगा कि जब ये ड्रग stomach के अंदर रहेंगी वहाँ पे ये अनआयोनाइज्ड फॉर्म में तो रहेंगी, लेकिन चूंकि ये एसिडिक ड्रग है और ये stomach के वाल को इरिटेट भी करती हैं तो ये बहुत क्विकली stomach से intestine के अंदर एंटर कर जाएंगे। मीन्स stomach का वाल इसे एब्जॉर्ब करना स्टार्ट करेगा, उससे पहले ही ये ड्रग stomach से निकल के intestine में एंटर कर जाएंगी और जब intestine में एंटर करेंगी तो ऑटोमेटिकली है कि उसका एब्जॉर्प्शन अब intestine में होगा, न कि फ्रॉम the stomach. ये बात तो क्लियर हो गई कि इसका एब्जॉर्प्शन intestine में होगा compare to the stomach. अब दूसरा पॉइंट है कि ये intestine में इसका एब्जॉर्प्शन फास्ट कैसे होगा, रैपिड कैसे होगा, क्योंकि ये, ये आयोनाइज्ड फॉर्म में यहाँ पे कन्वर्ट हो गई और हमें मालूम है कि आयोनाइज्ड ड्रग का एब्जॉर्प्शन स्लो होता है। उसका एक्सप्लेनेशन ये कहा जाता है कि जो हमारी स्मॉल intestine है इसका जो सरफेस एरिया है काफ़ी ज़्यादा होता है, it has large surface area, और चूँकि इसका सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा होता है due to presence of the villi, हम सभी को मालूम है कि लार्ज, सॉरी, स्मॉल intestine में विलीज होती हैं और ये जो विली होती हैं वो हमारे स्मॉल intestine के सरफेस एरिया को इंक्रीज कर देती हैं, और जब सरफेस एरिया इंक्रीज होगा तो बेशक आयोनाइज्ड ड्रग का एब्जॉर्प्शन स्लो हो रहा हो, लेकिन चूंकि सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा है इसलिए इसका एब्जॉर्प्शन intestine से, intestine में फास्ट हो जाएगा कंपेयर टू the stomach. तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि जो ड्रग है वो ड्रग मीन्स जो Acetyl Salicylic Acid है वो Acetyl Salicylic Acid किस तरह से stomach के अंदर और किस तरह से ये intestine के अंदर एब्जॉर्ब होता है। देखिए हमने स्लाइड के पास लिख रखा है कि जो stomach के अंदर होगा most of the drug remain in the unionised form but it is absorbed partly from the stomach. Reason हमें मालूम हो गया क्योंकि ये बहुत क्विकली stomach से intestine में एंटर कर जाएगा। जब हम स्मॉल intestine में ये ड्रग एंटर करेंगे तो यहाँ पर जो ड्रग होगा मोस्टली ये ड्रग आयोनाइज्ड फॉर्म में होगा, लेकिन इसका एब्जॉर्प्शन अपर स्मॉल intestine में फास्ट होगा। और क्यों फास्ट हो रहा है हमें मालूम है, क्योंकि वहाँ पर सरफेस एरिया ज़्यादा है। इसके अलावा इसका एब्जॉर्प्शन लार्ज intestine से भी होता है, तो लार्ज intestine का भी सरफेस एरिया ज़्यादा होता है। अनडाउटली स्मॉल intestine से और लार्ज intestine में हम कंपेयर करेंगे तो स्मॉल intestine का सरफेस एरिया ज़्यादा है, फिर भी लार्ज intestine का कंपेरिजन यदि नहीं करें तो अब हम कह सकते हैं कि लार्ज intestine का भी सरफेस एरिया ज़्यादा होता है। और इस तरह से हम लोगों ने देखा कि aspirin किस तरह से हमारे बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब होंगी from the gastrointestinal tract. अब प्रश्न ये है कि सपोज करें कि जो ये तो नेचुरल एब्जॉर्प्शन हो गया कि ये नेचुरली हमारे बॉडी में किस तरह से एब्जॉर्ब होंगी जब हम किसी भी सैलिसाइलेट्स को या Acetyl Salicylic Acid को जीआईटी के अंदर एंटर करते हैं, जीआईटी के अंदर एडमिनिस्टर करते हैं। अब यदि हमें इसके एब्जॉर्प्शन को और एनहांस करना हो और इंक्रीज करना हो तो हम कैसे करेंगे?
उसके लिए सिंपल रूल है, हम सभी ने फर्स्ट ईयर में फार्मास्यूटिक्स में ये स्टडी किया है कि जिस ड्रग का हम साइज रिडक्शन करेंगे, मीन्स जिस ड्रग के मॉलिक्यूल का साइज जितना स्मॉल होगा वैसे वैसे उसका जो रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन होगा वो रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन इंक्रीज होता चला जाएगा। मीन्स यदि हम किसी भी ड्रग के मॉलिक्यूल का साइज को स्मॉल कर दें, छोटा कर दें, तो उस कंडीशन में ड्रग का जो एब्जॉर्प्शन होगा वो एब्जॉर्प्शन इंक्रीज हो जाएगा। ये थ्योरेटिकल पार्ट है, लेकिन जब हम प्रैक्टिकली इसको चेक करते हैं तो हम पाते हैं कि साइज को रिड्यूस करने के बाद बहुत ज़्यादा एब्जॉर्प्शन में चेंजेज नहीं आती हैं। यदि हमें उस ड्रग के एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज करना है तो इसके लिए ज़रूरी है कि माइक्रोनाइजेशन होनी चाहिए। मीन्स जो ड्रग का पार्टिकल है वो ड्रग का पार्टिकल माइक्रोन लेवल पे पहुंच जाए। जब ड्रग का पार्टिकल माइक्रोन लेवल पे पहुंच जाती हैं उस कंडीशन में जो ड्रग होंगी उस ड्रग का एब्जॉर्प्शन फास्ट होगा। मीन्स सिंपल साइज रिडक्शन से ड्रग का एब्जॉर्प्शन फास्ट नहीं होगा, हमें माइक्रोनाइजेशन करनी पड़ेगी। मीन्स यदि हमने Acetyl Salicylic Acid के माइक्रो, माइक्रोनाइजेशन कर दिया, उसको माइक, उसके पार्टिकल के साइज को माइक्रोन के लेवल तक ले गए, तब उस ड्रग का, उस Aspirin का जो एब्जॉर्प्शन होगा वो ज़्यादा फास्ट होगा कंपेयर टू द अदर या जनरल Acetyl Salicylic Acid. इसके अलावा इसके अंदर हम लोग Aspirin के अंदर इस Aspirin की, अच्छा एक बात और मालूम हम लोगों को है एब्जॉर्प्शन के अंदर ही कि जो ड्रग एब्जॉर्ब होगा उसके लिए ज़रूरी है कि drug must be in the soluble form. यदि वो ड्रग सॉलिड फॉर्म में होगा तो वो जीआईटी से उसकी एब्जॉर्प्शन नहीं होगी। तो अब हम इस Aspirin के सॉल्युबिलिटी को इंक्रीज करेंगे। यदि हम किसी भी तरह से इस Aspirin के सॉल्युबिलिटी को इंक्रीज कर दें तो वहाँ पर हम उसके रेट ऑफ एब्जॉर्प्शन को भी इंक्रीज आसानी से कर सकते हैं। अब यदि हम इस Aspirin के साथ कोई अल्कली को मिक्स कर दें, कोई अल्कली इसके साथ हम इंक्लूड कर दें, उस कंडीशन में इसकी सॉल्युबिलिटी जो होगी जीआईटी के अंदर इंक्रीज हो जाएगी और जब सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होगी तो ऑटोमेटिकली कि वो ड्रग का एब्जॉर्प्शन भी फास्ट हो जाएगा। मीन्स कि हमें इस Acetyl Salicylic Acid के एब्जॉर्प्शन को इंक्रीज करना है तो दो पैरामीटर्स को हम यूज करते हैं। पहला पैरामीटर है कि micronization of the drug molecule और दूसरा पैरामीटर है कि to enhance solubility of the drug molecule that can be done by using alkali, means by adding any pharmaceutical aid that make the tablet in the alkaline form, alkaline pH.
तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि Acetyl Salicylic Acid के एब्जॉर्प्शन को हम कैसे इंक्रीज कर सकते हैं। अब जब ड्रग बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब हो जाती हैं तो ये Acetyl Salicylic Acid ब्रेक हो जाती हैं और ये सैलिसाइलेट्स के में एसिटाइल और सैलिसाइलेट्स के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएंगी। ये जो सैलिसाइलेट्स होती हैं इसकी एक प्रॉपर्टी होती है कि it binds with the plasma albumin. यहाँ याद रखें कि बहुत सिंपल है कि ये जो जैसे ही ये Acetyl Salicylic Acid ब्लड में एंटर करेंगी वहाँ पर ये एसिटाइल और सैलिसिलेट्स के फॉर्म में चेंज हो जाएंगी और जो ये सैलिसिलेट्स होंगी वो सैलिसिलेट्स एल्ब्यूमिन के साथ बाइंड करेंगी। 80 टू 90% ऑफ Salicylate जो ब्लड में होती हैं वो एल्ब्यूमिन के साथ बाइंड कर जाती हैं। अब यहाँ पे एक बात और जानने वाली है, हम लोगों ने जब हम डिस्ट्रीब्यूशन स्टडी कर रहे थे तो वहाँ पर ये पॉइंट बताया गया था कि ड्रग जब किसी भी मॉलिक्यूल के साथ बाइंड करेंगी इन द डिस्ट्रीब्यूशन तो वो ड्रग फार्माकोलॉजिकली इनएक्टिव होंगी, कि जब तक वो ड्रग बाइंड फॉर्म में होंगी वो ड्रग इनएक्टिव होंगी। सिर्फ वही ड्रग जो फ्री फॉर्म में होंगी वही ड्रग फार्माकोलॉजिकली एक्टिव होंगी। तो हम लोग यहाँ पे क्या देखा कि जो Acetyl Salicylic Acid एब्जॉर्ब हो रही हैं उनमें से 80 टू 90% जो ड्रग है, जो सैलिसाइलेट्स हैं, वो एल्ब्यूमिन के साथ बाइंड होंगी और एल्ब्यूमिन के साथ बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होती रहेंगी। और जो 10% ड्रग है वो सेल्स के अंदर एंटर होती जाती, सेल्स के अंदर एंटर होंगी और वहाँ पर अपना इफेक्ट प्रोड्यूस करेंगी। अब तीसरा पॉइंट आया, that is the metabolism. Means हम लोगों ने ये जान लिया कि Aspirin का एब्जॉर्प्शन कैसे होता है, ये जान लिया Aspirin का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है। अब हम लोग जानेंगे Aspirin का मेटाबॉलिज्म कैसे होता है। कोशिश करेंगे ये जानने की कि जो Aspirin है उस Aspirin का हमारे बॉडी के अंदर मेटाबॉलिज्म किस तरह से होती है। जब ये सेल्स के अंदर एंटर करेंगे वहाँ पर स्पेशली ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर और ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर इस Acetyl Salicylic Acid का मेटाबॉलिज्म होता है और वो मेटाबॉलिज्म है by the process of, means वहाँ जो रिएक्शन होगा that reaction is a conjugation. हम सभी को मालूम है कि बॉडी के अंदर जो भी फॉरेन सब्सटेंस एंटर कर रही हैं या जो भी सब्सटेंस एंटर कर रही हैं उसका मेटाबॉलिज्म होता है और उस मेटाबॉलिज्म का मेन पर्पस, मेन एम ये होता है कि उस मेटाबोलाइट्स को वाटर सॉल्युबल फॉर्म में बनाया जाए। मीन्स कि आफ्टर द मेटाबॉलिज्म जो मेटाबोलाइट बनेंगे उसका जो सॉल्युबिलिटी होगा वाटर के अंदर ज़्यादा होगा compare to the parent compound.
और जब इसका वाटर के अंदर सॉल्युबिलिटी ज़्यादा होगा तो वो ड्रग आसानी से यूरिन के थ्रू बॉडी से बाहर को एक्सक्रीट हो जाएंगी। तो यहाँ पर एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड्स का कंजुगेशन होता है और कंजुगेशन होने के बाद जो कंजुगेटेड प्रोडक्ट बनेंगी that conjugated product shall be more soluble than the salicylate. अब जो Salicylate है वो itself is a water soluble compound है। तो मतलब क्या हुआ कि Salicylate से और जो इसका जो कंजुगेट है वो दोनों के दोनों आसानी से यूरिन के थ्रू बॉडी से एक्सक्रीट हो जाएंगे। और यहाँ पे जो कंजुगेट बन रहे हैं उस कंजुगेट का नाम है ग्लाइसिन कंजुगेट और फिनोल, फिनोलिक ग्लूकोरोनाइड। और ये जो फिनोलिक ग्लूकोरोनाइड है या जो हमारी ग्लाइसिन कंजुगेट है, मीन्स कि जो Salicylate है वो ग्लाइसिन के साथ कंबाइन करके एक जो मेटाबोलाइट बनाएंगी उस मेटाबोलाइट का नाम होगा सैलिसाइल्यूरिक एसिड। और ये जो सैलिसाइल्यूरिक एसिड होगा या जो ये फिनोलिक एसिड होगा ये यूरिन के थ्रू बॉडी से बाहर एक्सक्रीट हो जाएंगे। तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि जो हमारी Aspirin है उस Aspirin का क्या फार्माकोकाइनेटिक है, कैसे एब्जॉर्प्शन होगा, कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होगा, कैसे मेटाबॉलिज्म होगा और किस तरह से एक्सक्रीशन होगा। अब हम लोग आते हैं इस Aspirin के फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। हम यहाँ पे फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट यूजुअली जब स्टडी करते हैं तो हर एक ऑर्गन पर क्या इफेक्ट है उस तरह से हम उसकी स्टडी करेंगे। लेकिन यहाँ पे हम क्या करेंगे कि फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट को दो ग्रुप में डिवाइड करेंगे। फर्स्ट ग्रुप तो ऐसा होगा कि वो फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट जो हमारे बॉडी के ऊपर अपना थेराप्यूटिक इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा है, मीन्स कि जिस फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट के चलते हमारे बॉडी के अंदर ये डिजीज़ को रोक रहा है या डिजीज़ को क्योर कर रहा है, तो वो एक फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट हो गया। और दूसरा फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट वो होगा जो हमारे बॉडी के ऊपर साइड इफेक्ट होगा के रूप में वो एक्ट करेगा। मीन्स कि हम पूरे फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट को दो ग्रुप में डिवाइड किए। पहला ग्रुप का नाम दिया गया that is the therapeutic effect और दूसरे ग्रुप को हम स्टडी करेंगे that is the toxic effect of the aspirin और toxic effect of the salicylic acid. अब हम स्लाइड्स के ऊपर देख रहे हैं कि बहुत सारे इफेक्ट, थेराप्यूटिक इफेक्ट लिखा हुआ है, जैसे Anti-Inflammatory, Analgesic, Antipyretic and anti platelets. हम लोग एक एक करके इन सभी इफेक्ट को जानने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम लोग ये डिस्कस करेंगे about the analgesic effect of the aspirin of the acetyl salicylic acid.
अब देखिए यहाँ पे जब Analgesic मतलब क्या हो गया, हमें मालूम है Analgesic मतलब क्या हो गया, पेन किलर, जो पेन को रिड्यूस करता है, पेन को कम करता है। हम सभी को मालूम है कि हमारे बॉडी के अंदर कुछ केमिकल मेडिएटर्स सिंथेसाइज होती हैं। ये हम लोग स्टडी कर चुके हैं कि केमिकल मेडिएटर्स क्या होता है, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। अभी सिर्फ इतना जानते हैं कि हमारी बॉडी कुछ केमिकल मेडिएटर्स को सिंथेसाइज करती हैं and these chemical mediators are responsible for the inflammation, pain and fever. Among these chemical mediators, prostaglandin is the one of them. अब जो इन्फ्लामेशन यदि सपोज करें कि हिस्टामिन के थ्रू हो रहा है तो उस कंडीशन में हमारा Aspirin इफेक्टिव नहीं होगा। हमारा Aspirin सिर्फ उन पेन को रिड्यूस करेगा जो पेन प्रोड्यूस हो रही है ड्यू टू प्रोस्टाग्लैंडिन। अब पीछे हम लोगों ने स्टडी किया कि बहुत सारे प्रोस्टाग्लैंडिन्स सिंथेसाइज होती हैं और हर एक प्रोस्टाग्लैंडिन्स अपना अलग-अलग काम करती हैं और कंबाइंड इफेक्ट हम देखते हैं तो कहते हैं इन्फ्लामेशन, फीवर और पेन हो रहा है। अब हम लोग इंडिविजुअल प्रोस्टाग्लैंडिन्स के बारे में यहाँ पे कंसंट्रेट करेंगे। तो एक प्रोस्टाग्लैंडिन है जिसको हम लोग कहते हैं P G E two, P G E two या प्रोस्टाग्लैंडिन ई टू। ये जो प्रोस्टाग्लैंडिन ई टू है, ई टू, ये मेनली यही प्रोस्टाग्लैंडिन हमारे नर्व एंडिंग को सेंसिटाइज करती है। मीन्स जो नर्व फाइबर हमारे बॉडी के अंदर है उन नर्व फाइबर्स को ये P G E two sensitize करती हैं और उससे क्या होता है कि जो हमारी नर्व एंडिंग है वो काफ़ी सेंसिटिव हो जाती हैं और इसके लिए हम एक वर्ड यूज़ करेंगे, उसको हम लोग कहते हैं हाइपर एल्जेसिया। हाइपर एल्जेसिया, देखिए हाइपर एल्जेसिया, एल्जेसिया मतलब क्या हो गया, पेन। जहां भी वर्ड एल्जेसिया है इसका मतलब क्या होता है, पेन। और हाइपर मीन्स एक्सेस, मीन्स वैसा एजेंट जो एक्सेस पेन को प्रोड्यूस करता हो उसे हम लोग कहते हैं is the hyper algesic effect. और जब हम वर्ड यूज करते हैं Analgesic, तो यहाँ पे वर्ड क्या है, एनाल्जेसिया। एनाल्जेसिया, जेसिया का मतलब क्या हो गया कि it means pen. और जब जहां भी हम वर्ड अपने इस pharmacology में ए या ए एन वर्ड यूज करते हैं इसका मीनिंग यहाँ पे होता है एब्सेंट। pharmacology में जब हम वर्ड यूज करेंगे ए या ए एन, उसका मतलब क्या हो गया, एब्सेंट। तो हम वर्ड क्या यूज कर रहे हैं, Analgesic. मीन्स कि जहां पे पेन एब्सेंट है उस सिचुएशन को हम लोग क्या नाम देंगे, it is the Analgesic. तो जो हमारी जो प्रोस्टाग्लैंडिन P G E to है, ये P G E टू नर्व को सेंसिटाइज करती हैं और वहाँ पर वो हाइपर एल्जेसिया प्रोड्यूस करेंगी। अब जब हम Aspirin बॉडी के अंदर डालेंगे, बॉडी के अंदर एडमिनिस्टर करेंगे, तो वो Aspirin कॉक्स को ब्लॉक करेंगी और जब कॉक्स को ब्लॉक करेंगी तो जो प्रोस्टाग्लैंडीन है, इस प्रोस्टाग्लैंडीन या पी जी ई टू का सिंथेसिस भी ब्लॉक हो जाएगा और इस तरह से ये पेन को रिलीफ, पेन से हमें रिलीफ महसूस होगी। जो प्रोस्टा, जो Aspirin है, इस Aspirin का एज ए Analgesic हम यूज करते हैं, लेकिन ये एक माइल्ड पेन पे इफेक्टिव होगा या माइल्ड टू मॉडरेट जो पेन होंगी उस पेन के ऊपर ये इफेक्टिव होंगी। यदि बहुत ज़्यादा सीवियर पेन हो रहा होता है तब एनाल्जे ये Aspirin या Acetyl Salicylic Acid अपना इफेक्ट प्रोड्यूस नहीं कर पाती। Means this aspirin is useful only for the mild to moderate pain. जैसे कि हमारे हेडेक हो रही है या हमें माइल्जिया प्रोड्यूस हो रहा है, आगे स्लाइड पर लिखा होगा, देखते हैं। हाँ, यहाँ देखिए लिखा हुआ है कि जो Analgesic इफेक्ट है वो Analgesic इफेक्ट जो प्रोड्यूस कर रही है it is mild to moderate pain relief है। और माइल्ड टू मॉडरेट पेन क्या होता है, जैसे हेडेक है, माइल्जिया है, न्यूरेल्जिया है, अर्थराइटिस है और डिस्मेनोरिया है। अब आपको यहाँ पे कुछ नए नए वर्ड्स सुनने को मिल रहे होंगे और घबराहट भी महसूस हो रही होगी कि हम इन वर्ड्स को अब कैसे याद करेंगे। बहुत ही आसान है याद करना। एन हेडेक क्या होता है हम सभी को मालूम है, इसे याद करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे वर्ड आया माइल्जिया। हम जान चुके हैं कि जब वर्ड एल्जिया आता है तो उस एल्जिया का मतलब क्या होता है, it means pain. और जब हम यूज करते हैं मायो तो उस मायो का मतलब होता है मसल्स, कि जहाँ भी आप, अब ये सिर्फ ये नहीं कि सिर्फ इस चैप्टर के अंदर, कहीं भी पूरे pharmacology में जहाँ भी मायो वर्ड आए, एम वाई ओ, इस मायो का मतलब क्या होता है, it means pain. और जब हम इन दोनों को मिला देंगे और वर्ड बन गया मायल्जिया, इसका मतलब क्या हो गया कि पेन इन द मसल्स। उसी तरह से वर्ड है neuralgia. Neuralgia, neuro means nerve, कि नर्व्स के पास आसपास जो पेन हो रहा होगा तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, it is the neuralgia. Word है अर्थराइटिस, यहाँ पे वर्ड आ गया आइटिस। जहाँ भी वर्ड आइटिस आए उसका मतलब होता है इन्फ्लामेशन। अब यहाँ पे वर्ड क्या हमारा है, अर्थराइटिस। मुझे, हमें महसूस हो रहा है, हमें मालूम है कि अर्थराइटिस वर्ड आप पहले से जानते होंगे। जो गठिया लोग होता है उसे हम लोग क्या इंग्लिश में कहते हैं, अर्थराइटिस। मीन जो जॉइंट्स है, जॉइंट्स में स्वेलिंग हो जाती है, उस स्वेलिंग हम लोग क्या नाम दिया, it is the arthritis. तो जो अर्थराइटिस के से पेन हो रहा है उस पेन को रिलीव करने के लिए हम Aspirin का यूज कर सकते हैं। और जो लास्ट वर्ड यहाँ पे हम स्टडी कर रहे हैं that is the dysmenorrhoea. अब ये वर्ड भी आपके लिए नया होगा।
नहीं, बिल्कुल नहीं है। देखिए ये किस वर्ड से बनना है, डिसमेनोरिया। अब आप ओरिया वर्ड याद कीजिए, आपने ओरिया वर्ड कहाँ सुना होगा? आपने वर्ड सुना होगा डायरिया। डायरिया का मतलब क्या होता है? लूज मोशन, कि मीन्स जहाँ पे लिक्विड का फ्लो अनस्टॉप्ड फ्लो हो, अनकंट्रोल्ड फ्लो हो, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? डायरिया। अब यहाँ पे क्या हो गया कि आयरिया, आयरिया का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे कुछ ना कुछ फ्लो हो रहा है। अब वो फ्लो किसका हो रहा है? मेनो। मेनो मीन्स मेंस्ट्रुएशन, कि जो लेडीज़ हैं उनके अंदर जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल्स होती हैं वहाँ जो bleeding हो रही होती हैं, तो वो जो bleeding हो रही है उस bleeding को फ्लो कहेंगे it is the menstruation, means वहाँ पे हो गया। अरे ये जो अनकंट्रोल हो गया तो कहेंगे मेनोरिया, मीन्स अनकंट्रोल्ड फ्लो हो रहा है। और जब हम वर्ड यूज करते हैं डिश, डिश मतलब क्या हो गया? डिस्टर्बेंस, कि उस मेंस्ट्रुएशन साइकिल के अंदर ब्लड फ्लो में डिस्टर्बेंस हो, वहाँ पे वो पेनफुल ब्लड फ्लो हो, ब्लड फ्लो आसानी से नहीं हो रही है, तब वहाँ पे जो सिम्टम डेवलप होगा उसे हम लोग कहेंगे it is the dysmenorrhoea. में और जब डिसमेनोरिया होता है तो वहाँ लेडीज़ पेन महसूस करती हैं, दर्द महसूस करती हैं ड्यूरिंग the menstruation period. तो इस तरह से हम लोग देखा कि जो, अ, हमारी Aspirin है वो mild to moderate pain relief produce करती हैं, और वो पेन कौन-कौन सा हो सकता है, कुछ एग्जांपल्स हैं like headache, myalgia, neuralgia, arthritis and dysmenorrhoea. इसके अलावा कि जो हमारी पेरिफेरल स्ट्रक्चर है, जैसे सपोज करें कि स्किन है या हमारी मसल्स हैं या हमारी जो पेरिफेरल सेल्स हैं, मीन्स बॉडी के आउटर सरफेस पे जो सेल्स हैं, उन सेल्स के में जो पेन होगा उस पेन का हम नाम देते हैं it is the superficial pain, कि ये सुपरफिशियल पेन है। और ये सुपरफिशियल पेन को भी हमारी जो Aspirin होती हैं वो Aspirin कंट्रोल कर लेती हैं, but it cannot control pain of the deeper organs, कि जो डीपर ऑर्गन्स हैं, मीन जो इनर ऑर्गन्स हैं, जैसे सपोज करें पैंक्रियाज है, लीवर है, स्टमक है या हमारी यूटेरस है, यहाँ जो डीपर ऑर्गन के जो पेन होगी उन, उनके अंदर यदि कोई पेन होगा तो उसे हम कहते हैं it is the visceral pain, और इस विसरल पेन को ये Aspirin कंट्रोल नहीं कर पाएगा। और इसे कंट्रोल करने के लिए हम लोग यूजुअली ओपिऑइड्स यूज करते हैं। अब थोड़ा सा हम लोग अपने सब्जेक्ट से अलग हटते हैं, मीन्स इस टॉपिक से अलग हटते हैं। हमने क्या देखा कि ओपिऑइड्स का हम यूज़ कर रहे हैं Analgesic, और जो हमारी नॉन स्टेरॉइडल ड्रग्स हैं उन ड्रग्स का भी यूज़ कर रहे हैं एज ए एनाल्जेसिक्स। तो दोनों में फ़र्क क्या होगा? तो जो हमारी non steroidal Anti-Inflammatory drugs हैं वो जब Analgesic प्रोड्यूस करेंगे तो हमारे ऊपर किसी भी तरह का कोई सिडेटिव इफेक्ट नहीं आएगा, सिडेशन नहीं आएगा, हमारी बॉडी फिजिकली डिपेंडेंट उस पर नहीं हो होंगी और हमारी बॉडी में उससे टॉलरेंस भी डेवलप नहीं होंगी।
लेकिन जब हम ओपॉइड ड्रग का यूज़ करते हैं तो ओपॉइड ड्रग भी Analgesic इफेक्ट प्रोड्यूस करती हैं, लेकिन वो जो Analgesic इफेक्ट होगा उस इफेक्ट के साथ सीडेशन भी अटैच्ड होगा, मीन्स एनाल्जेसिया के साथ साथ वो सीडेशन भी डेवलप करेंगे। हम उस ड्रग के हैबिचुअल हो सकते हैं, मीन्स फिजिकल डिपेंडेंसी उस ड्रग के लिए डेवलप हो सकता है। हमारी बॉडी के अंदर टॉलरेंस भी डेवलप हो सकती है, मीन्स कि जैसे जैसे हम ओपॉइड का यूज इंक्रीज करते जाएंगे हमारी बॉडी और ज़्यादा उसके डोज का डिमांड करेगी टू कंट्रोल द पेन। तो हम लोगों ने ये देखा कि जो non steroidal Anti-Inflammatory drugs हैं, ये non steroidal Anti-Inflammatory drugs Analgesic effect produce करती हैं, Antipyretic इफेक्ट प्रोड्यूस करती हैं, Anti-Inflammatory इफेक्ट प्रोड्यूस करती हैं without producing sedation, tolerance and physical dependence. तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि जो सुपरफिशियल पेन है, जो माइल्ड टू मॉडरेट पेन है, उसे कंट्रोल करने के लिए हम Aspirin का यूज करते हैं। लेकिन यदि कोई विसरल पेन होगा तो वहाँ पे हम Aspirin का यूज कर सकते हैं, लेकिन उसको हम ओपॉइड के साथ कंबाइन करके हम उसका यूज करेंगे। इंडिपेंडेंटली Aspirin विसरल ऑर्गन के पेन को कंट्रोल नहीं कर पाएगा। यूजुअली जो डोज होता है हमारी Aspirin का, दैट इज द 350 मिलीग्राम, की जो 350 मिलीग्राम है उसका हम यूज करते हैं to as a Analgesic agent. तो इस तरह से हम लोग ये जान चुके हैं कि ये कैसे काम करता है, तो बाय ब्लॉकिंग द PGE2। और PGE2 क्या होता है कि वैसा प्रोस्टाग्लैंडिन जो हमारे नर्व एंडिंग को सेंसिटाइज कर रहा हो या हमारे नर्व एंडिंग के अंदर हाइपर सेंसिटिविटी प्रोड्यूस कर रहा हो, हमारे नर्व एंडिंग में हाइपर एल्जेसिया प्रोड्यूस कर रहा हो, ताकि हमें पेन ज़्यादा महसूस हो। और जो Aspirin होगा वो Aspirin इसी PGE2 के सिंथेसिस को ब्लॉक करेगा, सिंथेसिस को इनहिबिट करेगा या सिंथेसिस को रोकेगा। जो दूसरा इफेक्ट है दैट इज द Antipyretic इफेक्ट। आइए हम लोग जानते हैं कि Antipyretic क्या होता है। <coughs> अब देखिए यहाँ पे जो Antipyretic है वो वर्ड बना है पायरेक्सिया से, और जहां भी वर्ड आए पायरेक्सिया इसका मतलब क्या होता है, फीवर। जहां भी वर्ड है आगे pharmacology में जब भी वर्ड पायरेक्सिया आएगा उसका मतलब क्या होता है, फीवर। हम हो सकता है पायरेक्सिया आप पहली बार सुन रहे होंगे, लेकिन एक वर्ड होता है पायरोजन, और पायरोजन का नाम तो आप सभी ने सुना होगा कि पायरोजन आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा स्टेरिलाइजेशन चैप्टर में या वाटर फॉर इंजेक्शन में फार्मास्यूटिक्स के अंदर, कि वाटर फॉर इंजेक्शन को क्या करते हैं हम लोग कि it should be the pyrogen free. क्यों? Because pyrogen produce the fever. Means pyrogen word जो आया है ये वर्ड किससे बना है, तो फ्रॉम द पायरेक्सिया। और पायरेक्सिया का मतलब क्या हो गया, इट मीन्स फीवर।
तो जो हमारी ये वैसा एजेंट, जो एजेंट फीवर को कम करे, मीन्स रेज्ड टेम्परेचर को नॉर्मल टेम्परेचर पर लेकर आए, वैसे एजेंट को हम लोग कहेंगे it is the antipyretic agent. Clear बात है कि एंटीबायोटिक क्या हो गया कि वैसा एजेंट जो हमारे बॉडी के इंक्रीज टेम्परेचर को नॉर्मल पे ला रहा है, नॉर्मल को बिलो नॉर्मल नहीं ले जाएगा, यदि मीन्स वो हाइपोथर्मिया स्टेज में नहीं ले जाएगा। सिर्फ ये एंटीबायोटिक क्या करेगा कि जो एलिवेटेड टेम्परेचर है, इंक्रीज टेम्परेचर है, उसको डिक्रीज करेगा और कहाँ पे लाएगा, नॉर्मल टेम्परेचर पे। तो वैसे एजेंट को हम लोग कहते हैं it is the antipyretic agent. अब हम सभी को मालूम है, हम लोग पहले जस्ट थोड़ी देर पहले स्टडी किए कि हमारे ब्रेन के अंदर एक पार्ट होता है हाइपोथैलेमस, जिसे हम लोग थर्मो रेगुलेटरी सेंटर कहेंगे या जिसे हम लोग थर्मोस्टेट कहते हैं, और यही हमारे बॉडी के टेम्परेचर को कंट्रोल करता है, बॉडी के टेम्परेचर को मैनेज करता है। यदि मान लें कि हमारी बॉडी के अंदर कोई ऐसा केमिकल एंटर कर गया या कोई हमारी बॉडी ने खुद ऐसा केमिकल को सिंथेसाइज कर दिया जो हाइपोथैलेमस के लेवल को रेज कर दे रहा है, हाइपोथैलेमस के लेवल को इंक्रीज कर दे रहा है, उस कंडीशन में क्या होगा कि हमारी जो बॉडी का टेम्परेचर होगा वो बॉडी का टेम्परेचर भी इंक्रीज हो जाएंगे। और जब बॉडी की टेम्परेचर इंक्रीज हो जाएंगी तो उस कंडीशन में हमारे बॉडी में फीवर या दर्द, हमारे बॉडी में फीवर या टेम्परेचर महसूस होगा। तो वैसा एजेंट जो एजेंट हमारी बॉडी सिंथेसाइज करती हैं, जो कि हाइपोथैलेमस के लेवल को इंक्रीज कर रही हैं, उसके लिए एक अलग वर्ड यूज किया जाता है, that is called the endogenous pyrogen. और ये जो एंडोजीनस पायरोजन है इसका नाम है साइटोकाइंस। साइटो मीन्स सेल्स और kines means movement, means cytokines एक साइटो मीन्स सेल्स के अंदर से एक केमिकल सिक्रीट हो रहा है जो केमिकल हमारे हाइपोथैलेमस को अफेक्ट कर रहा है और उससे क्या होगा कि हमारी बॉडी के टेम्परेचर इंक्रीज हो जा रही है। तो इस साइटोकाइंस को हम लोग क्या नाम देंगे, it is the endogenous pyrogen. अब ये जो साइटोकिन्स हैं वो साइटोकिन्स किसके द्वारा रिलीज होती हैं, तो by the white blood cells. हमारे बॉडी में किसी तरह कोई इन्फेक्शन आ जाए, बॉडी में किसी तरह मैलिग्नेंसी, मैलिग्नेंसी मीन्स कैंसरस हो जाए, या बॉडी में इन्फ्लामेशन हो जाए, या हमारी बॉडी हाइपर सेंसिटिव हो जाए, उस कंडीशन में हमारी बॉडी साइटोकिन्स डेवलप करती हैं, साइटोकिन्स को सिंथेसाइज करती हैं, और ये साइटोकिन्स एंडोजीनस पायरोजन है जो हमारे बॉडी के टेम्परेचर को एलिवेट कर देता है। ये साइटोकिन्स सिर्फ हाइपोथैलेमस को ही अफेक्ट नहीं करती, बल्कि ये साइटोकिन्स हमारी जो प्रोस्टाग्लैंडिन ई टू की जो सिंथेसिस है स्पेशली ब्रेन के अंदर, उसको ये स्टिमुलेट करती हैं, और यही P G E to actual में हमारे इस प्रोस्टाग्लैंडिन के ऊपर एक्ट करता है और उसे एक्ट करके हमारे बॉडी के टेम्परेचर को इंक्रीज करेगा।
अब यहाँ पे क्या हो गया, हम सभी को मालूम है कि Aspirin हम यूज करते हैं जो बायोसिंथेसिस को ब्लॉक करता है, PGE2 के सिंथेसिस को ब्लॉक करेगा। अब जब हमारे बॉडी में PGE2 का सिंथेसिस ब्लॉक हो गया तो साइटोकिन्स यदि बन भी गया तो ये साइटोकिन्स PGE2 को सिंथेसाइज नहीं कर पाएगा, और जब PGE2 synthesise नहीं होंगी तो हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर होगा वो टेम्परेचर ऑटोमेटिकली नॉर्मल स्टेज में आ जाएंगे। तो हम लोगों ने दो फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट जान लिया, दो थेराप्यूटिक यूज जान लिया, और पहला हमारा था Analgesic और दूसरा हमारा था Antipyretic. मीन्स जब इसका हम डोज कम रखेंगे अबाउट 350 मिलीग्राम, तब ये Analgesic इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा। थोड़ा सा हम इसके डोज को इंक्रीज करेंगे तब ये Antipyretic इफेक्ट इन, प्रोड्यूस करेगा, और जब हम इसके डोज को बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर देंगे उस कंडीशन में ये ड्रग हमारे बॉडी में Anti-Inflammatory इफेक्ट प्रोड्यूस करती हैं। और चूंकि ये Anti-Inflammatory इफेक्ट प्रोड्यूस करती हैं हाई डोज में, यूजुअली हम Aspirin का use as a anti inflammatory agent नहीं करते हैं, क्योंकि जब हम हाई डोज लेंगे तो इसकी जो साइड इफेक्ट होंगी या Toxic Effect होंगी वो इफेक्ट भी प्रेसिपिटेट हो जाएंगे। पहला बात। दूसरा पॉइंट कि यदि हमारी बॉडी के अंदर जो इन्फ्लामेशन हो रहा है, हमारी बॉडी के अंदर जो पेन हो रहा है, वो पेन तो हमें मालूम हो गया सिर्फ प्रोस्टाग्लैंडिन्स के चलते हो रहा है, या जो फीवर हो रहा है वो किसके चलते हो रहा है, ड्यू टू the prostaglandins. लेकिन हमारी बॉडी के अंदर जो इन्फ्लामेशन होती है उस इन्फ्लामेशन के लिए बहुत सारे केमिकल फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं, और कोई भी उनमें से एक केमिकल फैक्टर, जिसे हम लोग कहेंगे केमिकल मेडिएटर, उनमें से कोई भी एक केमिकल मेडिएटर रिलीज हो गया तो हमारे बॉडी में इन्फ्लामेशन प्रोड्यूस कर देगा। जैसे फॉर एग्जांपल कि प्रोस्टाग्लैंडिन के चलते यदि वो हो रहा है इन्फ्लामेशन, तब तो उस कंडीशन में हमारी Aspirin उस इन्फ्लामेशन को कंट्रोल कर लेगी। लेकिन सपोज करें कि वो इन्फ्लामेशन किसी और एजेंट के चलते, जैसे मान लीजिए हिस्टामिन के चलते हो रहा है, हिस्टामिन हो रहा है, मान लो कि हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जुकाम हो गया, आस्थमा हो गया, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट हमारी स्वेल हो गई, हम रेस्पिरेशन प्रॉपरली नहीं कर पा रहे हैं, तब वहाँ पर हमारा ये Aspirin इफेक्टिव नहीं होगा to control the inflammation in the respiratory tract. तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि इसका three therapeutic use, first one is the analgesic, second, second one is the antipyretic, and third one is the anti-inflammatory, and these all are the dose dependent effect of the aspirin. अब हम लोग आते हैं जो इसका लास्ट इफेक्ट बच गया, that is the antiplatelet effect. ये लोएस्ट डोज में 75 मिलीग्राम के डोज में जब हम इसे लेंगे तब ये Aspirin एक्ट करता है as a antiplatelet. Mean कि यदि हम इसका एंटीप्लेटलेट इफेक्ट हमें लेना है Aspirin का, तब हम उस कंडीशन में जो हम डोज बॉडी के अंदर एडमिनिस्टर करेंगे that is the 70 milligram. और इस, इस डोज को हम लोग नाम देते हैं it is the baby aspirin. Baby aspirin चूँकि इसका डोज बहुत ही कम है और इसका डोज मेनली यूज किया जा रहा है एज ए antiplatelet, तब हम उस डोज का या उस Aspirin का नाम देते हैं it is the baby aspirin. अब antiplatelet यूज हम कब करते हैं? It is not a therapeutic use. Actual में जो antiplatelet इफेक्ट है it is a prophylactic effect. Prophylactic means कि किसी भी डिजीज को रोकने के लिए जब हम किसी ड्रग का यूज करते हैं तो उसे कहते हैं it is the prophylactic agent. और जब हम किसी डिजीज को ट्रीट करने के लिए कोई ड्रग यूज कर रहे हैं तब हम उसका नाम यूज करते हैं it is the therapeutic agent. तो as a analgesic, antipyretic and anti-inflammatory, it is a, its therapeutic use. और जब हम इसका antiplatelet के रूप में यूज करते हैं तब हम कहेंगे it is the prophylactic use of the aspirin. तो these are the main, uh, therapeutic use या main prophylactic use of the aspirin और main useful use of the aspirin. अब हम लोग जानेंगे इसका टॉक्सिक डोज। जब हम इसके डोज को इंक्रीज करते हैं तो उस कंडीशन में हमारे बॉडी के अंदर दो चीज़ें प्रोड्यूस करता है। एक को लोग कहते हैं सैलिसाइलिसिज्म, मीन्स पॉइजनिंग है ये, और दूसरे लोग कहते हैं टिनिटस। टिनिटस स्टार्टिंग स्टेज है और जो लास्ट स्टेज होगा that is the सैलिसाइलिज्म। और जब सैलिसाइलिज्म हो जाएगा तब हम कहेंगे कि वहाँ पर Aspirin पॉइजनिंग हो गई। मीन्स जो Aspirin पॉइजनिंग है उस Aspirin पॉइजनिंग के लिए जो नाम दिया गया that is the सैलिसाइलिज्म। अभी हम लोग डिटेल जानेंगे कि सैलिसाइलिज्म क्या होता है। यहाँ पे एक वर्ड है that is the tinnitus. Tinnitus का मतलब होता है रिंगिंग इन ईयर, कि हम हमारे कानों में कुछ गुनगुन गुनगुन गुन की आवाज़ आ रही हो, कुछ गुनगुनाहट की आवाज़ आ रही हो, या जैसे कहीं कोई झिंगुर या कोई ऐसा कोई एनिमल कुछ बोल रहा हो, तब उसे क्या कहते हैं, it is the tinnitus. और जब डोज बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, मीन्स डोज को हम बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर देंगे, तब ये लिथल डोज के कैटेगरी में आ जाएंगे और उस कंडीशन में ये डेथ भी प्रोड्यूस कर देता है। लेकिन जो डेथ वाली स्टेज है वो रेयरली मिलती है Aspirin के अंदर। मेनली इसका जो इफेक्ट है वो टिनिटस और सैलिसाइलिज्म है। These pharmacological effects are the harmful effect of the aspirin on our body. यहाँ देखिए डायग्राम में देख रहे होंगे, this diagram is to explain the tinnitus, that is the ringing bell की बेल यहाँ रिंग हो रहा है, ये जो बेल की रिंगिंग हो रही है it is the tinnitus, इसे हम कहेंगे it is the tinnitus. आइए अब हम लोग जानने की कोशिश करते हैं कि जो Anti-Inflammatory इफेक्ट है उस, उस डोज पे, मीन्स जो जब हम हाई डोज देंगे तो वहाँ पर ऑटोमेटिक है कि Anti-Inflammatory तो इफेक्ट प्रोड्यूस करेगा, लेकिन उसके साथ साथ ये कुछ साइड इफेक्ट भी प्रोड्यूस करेगा। और वो साइड इफेक्ट क्या है?
सिंपल आपको याद रखना है साइड इफेक्ट के बारे में कि ये ब्लड के ग्लूकोज के यूटिलाइजेशन को इंक्रीज कर देता है। यदि आपको ये साइड इफेक्ट याद है कि Aspirin ब्लड के यूटिलाइज सॉरी ब्लड ग्लूकोज के यूटिलाइजेशन को इंक्रीज कर देता है, तो आगे का साइड इफेक्ट आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। कैसे, एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले क्या कहा जा रहा है कि ये ड्रग ग्लूकोज के यूटिलाइजेशन को इंक्रीज करेगा। मतलब क्या हुआ कि जब ब्लड की ग्लूकोज यूटिलाइजेशन इंक्रीज हो जाएगी तो नेचुरली जो ब्लड के अंदर ग्लूकोज लेवल है वो ग्लूकोज लेवल डाउन हो जाएगा और हम वीकनेस महसूस करेंगे। दूसरा कि जब ब्लड के अंदर ग्लूकोज लेवल डाउन होगा, हम सभी को मालूम है कि हमारे लीवर के अंदर ग्लाइकोजन स्टोर, जो ग्लूकोज स्टोर होगा किस फॉर्म में स्टोर होता है, that is the glycogen. Mean जब ब्लड में ग्लूकोज का लेवल डाउन होगा तो हमारी जो लीवर होगी वो ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करना शुरू कर देंगी। तो जो नेक्स्ट इफेक्ट आएगा that effect is the liver glycogen, कि जो ग्लाइकोजन है लीवर के अंदर उसका लेवल भी डाउन हो जाएगा। पहला साइड इफेक्ट कि ग्लूकोज यूटिलाइजेशन को इंक्रीज कर रहा है, दूसरा साइड इफेक्ट कि ग्लूकोज के लेवल को डिक्रीज कर रहा है, तीसरा साइड इफेक्ट कि लीवर के अंदर ग्लाइकोजन के लेवल को भी ये डिक्रीज कर रहा है। इसके अलावा जो ब्लड में कोलेस्ट्रॉल है, कोलेस्ट्रॉल क्या हो गया, लिपिड हो गया। ये कोलेस्ट्रॉल या मीन्स जो लिपिड है उस लिपिड के लेवल को भी डिक्रीज करता है, और जब लेवल के कोलेस्ट्रॉल जो लिपिड है उसको डिक्रीज करेगा तो लिपिड लेवल डिक्रीज होने का मतलब क्या हो गया कि ब्लड के अंदर जो फैटी एसिड्स होंगी उन फैटी एसिड्स के लेवल को भी ये डिक्रीज कर देगा। आसान हो गया, बहुत ही आसान कि ये एंटी हायर डोज में Anti-Inflammatory इफेक्ट प्रोड्यूस करता है जो इसका थेराप्यूटिक यूज है, लेकिन इस हायर डोज में ये कुछ साइड इफेक्ट्स भी प्रोड्यूस करता है और वो साइड इफेक्ट हो गया हमारा that is increase in glucose utilization, decrease in blood glucose level, decrease in liver glycogen, decrease in plasma cholesterol and decrease in the free fatty acids. इसके अलावा जो इन्फ्लामेटरी स्टेज होगा या इन्फ्लामेटरी डोज होगा वो इन्फ्लामेटरी डोज हमारे रेस्पिरेशन को भी इंक्रीज करेगा। अब देखो रेस्पिरेशन को कैसे इंक्रीज करेगा, ये भी अटैच्ड है किसके साथ, तो ग्लूकोज यूटिलाइजेशन के साथ। हम सभी को मालूम है कि हमारे बॉडी के अंदर जब ब्लड का ग्लू-, यूटिलाइ-, ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन इंक्रीज होगा, इसका मतलब क्या हो गया कि ग्लूकोज का जो मेटाबॉलिज्म है वो मेटाबॉलिज्म फास्ट हो जाएगा।
अब जब ग्लूकोज का मेटाबॉलिज्म फास्ट होगा, इसका मतलब कि बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट भी इंक्रीज होगी। नेचुरल है ये, हम सब जानते हैं एरोबिक रेस्पिरेशन एनारोबिक रेस्पिरेशन, आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा बायोकेमिस्ट्री में कि ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन होगा, वो उसमें क्या होता है, ऑक्सीजन होता है, वो ऑक्सीजन हमारे मेटाबॉलिज्म में अफेक्ट करेंगे। और जब बॉडी के अंदर ऑक्सीजन का डिमांड इंक्रीज होगा तो नेचुरल है कि हमारे जो रेस्पिरेशन का रेट है वो रेस्पिरेशन रेट भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। मीन्स कि एक साइड इफेक्ट क्या हो गया कि it will increase the respiratory rate. और जब रेस्पिरेटरी रेट इंक्रीज होगा, मीन्स हम जब ज़्यादा स्पीड से सांस लेंगे, मतलब क्या हो गया कि हमारी बॉडी के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसका एक्सक्रीशन फास्ट हो जाएगा। और जब बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सक्रीशन फास्ट होगा, हम सभी को मालूम है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड जब ब्लड में आती हैं तो कार्बोनिक एसिड बनाती हैं और ब्लड को एसिडिक के फॉर्म में कन्वर्ट करती हैं। मीन्स ब्लड का पीएच क्या होगा, एसिडिक होगा। मीन्स ये मेंटेन रखती हैं पीएच को। अब किसी भी कारण से बॉडी से यदि कार्बन डाइऑक्साइड निकल गया, मीन्स जो पीएच होगा वो पीएच डिस्टर्ब हो जाएगा और वो पीएच किधर को शिफ्ट कर देगा, तो टुवर्ड्स the अल्कलाइजेशन। कि कोई भी फैक्टर, जो फैक्टर हमारे बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सक्रीट ज़्यादा करेगा तो वो हमारे ब्लड को अल्कलाइज करेगा, ब्लड को अल्कलाइजेशन की तरफ इंक्रीज करेगा। अब क्या होगा कि जब ब्लड के अंदर अल्कली हो गया, मीन्स जो alkali substance, alkali chemicals like bicarbonate, sodium, potassium, ये सारी जो हैं, इन सारी चीज़ें हमारी बॉडी इसको एक्सक्रीट करने की कोशिश करेगी। वो कोशिश करेगी कि हमारी बॉडी से ये चीज़ें बाहर निकले ताकि ब्लड का जो पीएच हो वो पीएच मेंटेन हो। अब ये चीज़ें सांस के थ्रू तो बाहर निकलेंगी नहीं, ये किसके थ्रू बाहर निकलेंगी, तो थ्रू the urine के हमारी बॉडी के अंदर जो यूरिन होगी उस यूरिन से इनका बाइकार्बोनेट का, सोडियम का, पोटाशियम का और वाटर का जो एक्सक्रीशन होगा वो एक्सक्रीशन फास्ट हो जाएगा, मीन्स यूरिनेशन फास्ट हो जाएंगे। और जब यूरिनेशन फास्ट हो जाएंगे तो ऑटोमेटिकली है कि हमारी बॉडी के अंदर वाटर लेवल जो होगा वो वाटर लेवल डिक्रीज हो जाएगा। तो these are the side effect of the aspirin when we are will we when will we use it as a anti inflammatory agent. अब ये तो हो गया कि नॉर्मल हाई डोज में। यदि सपोज करें कि हम इसके डोज को Anti-Inflammatory डोज से भी ज़्यादा को इंक्रीज कर देंगे, ज़्यादा बढ़ा देंगे, तब वो क्या हो जाएगा, that will be the toxic dose.
मुझे उम्मीद करता हूं कि साइड इफ़ेक्ट और Toxic Effect में क्या डिफरेंस है वो आपको मालूम होगा। इस पर एक हमने अलग वीडियो बना रखा है कि what is the difference between the toxic effect, side effect and adverse effect. आप वहाँ जा कर के स्टडी कर सकते हैं कि साइड इफेक्ट किसे कहेंगे, Toxic Effect किसे कहेंगे और Adverse Effect किसे कहेंगे। अब क्या होगा कि यहाँ तक जो इफेक्ट आया हाई डोज में, उस डोज इफेक्ट को तो हम लोग ने नाम दिया कि these are the side effect. लेकिन अब हम जब डोज को और ज़्यादा इंक्रीज करेंगे तो वो डोज हमारा Toxic Effect प्रोड्यूस करेगा। और उस कंडीशन में क्या होगा कि हमारी जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है, जो रेस्पिरेशन है, वो रेस्पिरेटरी सिस्टम डिप्रेस हो जाएगी। मीन्स जो हमारी जो रेस्पिरेशन होगा वो रेस्पिरेशन स्लो हो जाएगा। और जब स्लो होगा इसका मतलब क्या हो गया कि हमारे बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड रिटेन हो जाएंगी। और जब बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड रिटेन होंगी तो वहाँ पे हमारी बॉडी का जो ब्लड का जो पीएच है वो पीएच हमारा एसिडिक की तरफ हो जाएगा। और इसी इसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं respiratory acidosis. Respiratory acidosis means कि कोई भी फैक्टर जिस फैक्टर से रेस्पिरेशन डिक्रीज हो रहा है और ब्लड का पीएच इन डिक्रीज हो रहा है तब उसे कहेंगे रेस्पिरेटरी एसिडोसिस। और कोई भी फैक्टर जिस फैक्टर से हमारी रेट ऑफ रेस्पिरेशन इंक्रीज हो रही है और ब-, अ, ब्लड के अंदर जो अल्कलिनिटी है वो अल्कलिनिटी इंक्रीज हो रही है तब उसे कहेंगे रेस्पिरेटरी अल्कलोसिस। ये दोनों में फ़र्क महसूस पता चल गया होगा कि what is the respiratory acidosis और what is the respiratory alkalosis. तो इन हाई डोज इसका जो साइड इफेक्ट है that is the respiratory alkalosis, और इन द टॉक्सिक डोज जो इसका इफेक्ट है that is the respiratory acidosis. तो ये आप देखा होगा यहाँ पे स्लाइड के बॉटम लाइन में लिखा हुआ है कि more increase in dose respiratory depression, carbon dioxide retention and respiratory acidosis. तो हम लोगों ने अभी इन तीन इफेक्ट के बारे में स्टडी कर लिया। अब हम आते हैं अपने चौथे इफेक्ट पे, that is the antiplatelet effect, और कहेंगे that is the anti aggregator effect. अब देखिए क्या होता है कि जो हम जब इसका लो डोज देंगे तो उस कंडीशन में ये हमारी जो थ्रोम्बोसाइट्स हैं या हमारी जो प्लेटलेट्स हैं उन प्लेटलेट्स के एडहेरेंस को ये ब्लॉक कर देता है, एडहेरेंस इनका नहीं होने देगा, और जब नहीं होने देगा तो ब्लड वेसल्स का डैमेज नहीं होगा।
चौथा इफेक्ट हम लोगों ने पढ़ा था अबाउट द आर्थराइटिस कि it helps, it, it reduce the pain of arthritis and it is the best medicine to control pain of the arthritis. कि जो हम लोग मेडिसिन, जो बेस्ट मेडिसिन यूज की जाती हैं अर्थराइटिस पेन को कंट्रोल करने के लिए, that is the aspirin and it is the first choice of the doctors and physicians to control the arthritis pain. अब यहाँ पे एक बात ध्यान रखना है, जो स्वेलिंग होती है वो स्वेलिंग टू का दो कारण है आर्थराइटिस का। एक को कहते हैं गॉट और दूसरे को कहते हैं रूमेटॉइड आर्थराइटिस। यदि वहाँ पे पेन और स्वेलिंग गॉट के चलते हो रही हैं तब तो हम Aspirin का यूज नहीं करेंगे, लेकिन यदि वो पेन रूमेटॉइड आर्थराइटिस के चलते हो रही हैं तब उस कंडीशन में हम इसका यूज करेंगे एज ए पेन किलर। ऐसा क्यों होगा हम लोग आगे स्टडी करेंगे जब हम चैप्टर स्टडी करेंगे regarding gout and rheumatoid arthritis. यहाँ से इतना जान लें कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस से जो पेन होता है उसको कंट्रोल करने के लिए हम Aspirin का यूज करते हैं and it is the first choice to control pain due to rheumatoid arthritis. अब देखिए ऐसा क्यों होगा। होता क्या है कि हमारी बॉडी के अंदर एक, अ, पार्ट है, एक कंस्टिट्यूएंट है जिसे हम लोग कहते हैं लाइजोजोम्स। और ये जो लाइजोजोम्स होती हैं, ये लाइजोजोम्स एक तरह से बॉम्ब होती हैं। बॉम्ब मीन्स डिस्ट्रक्शन करने वाली होती हैं। और जब रूमेटॉइड आर्थराइटिस होती हैं उस कंडीशन में ये जो लाइजोजोम्स हैं वो लाइजोजोम्स जॉइंट्स के अंदर एंटर करना शुरू कर देती हैं और जॉइंट्स के अंदर एंटर करने से वहाँ के बोन को ये इरोज करती हैं, मीन्स बोन को ये डैमेज करती हैं और उस डैमेज के रिस्पॉन्स में हमारे बॉडी के अंदर पेन डेवलप होता है और उस जॉइंट्स में स्वेलिंग डेवलप होंगी। जब हम Aspirin का यूज करते हैं तो ये Aspirin इसी लाइसोसोम को स्टेबलाइज कर देती हैं और इसके माइग्रेशन को स्टॉप कर देंगी कि वो जॉइंट्स के अंदर लाइसोसोम एंटर न करें। और जब वो जॉइंट्स के अंदर एन-, एंटर नहीं करेंगे उस कंडीशन में वहाँ पे जो इन्फ्लामेशन हो रहा है या जो पेन हो रहा है वो पेन या इन्फ्लामेशन नहीं होगा। Means it will help to control inflammation and pain in the rheumatoid arthritis. इसके अलावा इसका हम लोग यूज, ये तो हम लोग इंटरनल यूज देखा। हम लोगों ने क्या कहा था कि जो हमारी Aspirin है it is a miracle drug, aspirin जो है it is a wonder drug. ये सिर्फ इंटरनली ही यूज नहीं होती हैं, ये बॉडी के एक्सटर्नल सरफेस पर भी अपना इफेक्ट प्रोड्यूस करती हैं। अब जो आप डायग्राम में ये देख रहे हैं, these are corns, इसे हम लोग टेक्निकल भाषा में कहते हैं कॉर्न एंड कैलसेस।
आप जो यहाँ स्किन के ऊपर देख रहे हैं, these are the epidermophytes, ये हमारी एपिडर्मोफाइटोसिस है। तो इस, ये जो हमारी स्किन डिजीज़ है, इस स्किन डिजीज़ को भी हम ट्रीट कर सकते हैं बाय यूजिंग द सैलिसाइलेट्स। और इसके लिए हम लोग स्पेशल यूज़ करते हैं that is the methyl salicylate. और हम मिथाइल सैलिसाइलेट्स का जो कि Salicylic Acid है, इसका लिनिमेंट यूज़ करते हैं to control all these deformities on the skin. जो स्किन या नेल के ऊपर जो ये प्रॉब्लम हो रही है, इन सभी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए हम मिथाइल Salicylate यूज करते हैं। हम Aspirin का भी यूज कर सकते हैं टू ट्रीट these effect. उसका हम लोग पाउडर बनाएंगे, पाउडर को पेस्ट के फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे और फिर हम पेस्ट को इन पार्ट पे लगाएंगे तो Aspirin भी इसको कंट्रोल कर लेती हैं। लेकिन हम प्रैक्टिकली जो हम यहाँ पे जो Salicylate का यूज़ करते हैं वो Salicylate हमारा है मिथाइल Salicylate. लेकिन इसके साथ एक डिसएडवांटेज है कि जब आप इसको स्किन पे अप्लाई करेंगे तो वो स्किन के थ्रू ये मिथाइल Salicylate हमारे बॉडी में एब्जॉर्ब हो जाती हैं और जब हमने ज़्यादा इसका यूज़ कर लिया तो ये Salicylate जो होंगी it may be fatal in nature, mean person का डेथ भी हो सकता है। तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि हमारे जो Aspirin है उसका क्या थेराप्यूटिक इफेक्ट है और किस इसका जो थेराप्यूटिक इफेक्ट है that is the dose dependent effect, means at the low dose it will act as a anti aggregator और anti platelet aggregation. Slight increase in, in, uh, in dose it will act as a analgesic, further increase it will act as a antipyretic, and in the high dose it will act as a anti-inflammatory agent. अब हम लोग जानते हैं इसका साइड इफेक्ट्स क्या है। साइड इफेक्ट जब हम लोग एक वर्ड में कहेंगे तो हमारे बॉडी के अंदर ये एनोरेक्सिया प्रोड्यूस करता है, हमारे बॉडी में ये nausea प्रोड्यूस करता है, हमारे बॉडी में ये vomiting प्रोड्यूस करेगा और हमारे बॉडी में टायर्डनेस प्रोड्यूस करेगा। क्या साइड इफेक्ट हो गया? Anorexia, nausea, vomiting and tiredness. Tiredness क्यों हो रहा है ये तो हमें मालूम हो गया क्यों हो रहा है, क्योंकि इसका एक साइड इफेक्ट क्या है कि ग्लूकोज की यूटिलाइजेशन को इंक्रीज करता है और जब ऑटोमेटिक है कि हमारे बॉडी में ग्लूकोज का लेवल डाउन होगा तो हमारे बॉडी में हमें वीकनेस महसूस होगी, हमें थकावट महसूस होगी।
अब जो Aspirin होते हैं, एक्चुअल में क्या होता है कि जब Aspirin हमारे इस जीआईटी के अंदर एंटर करेगा, इस जीआईटी में एंटर करेगा, तो वहाँ पर ये Salicylic Acid को रिलीज करता है। और ये जो Salicylic Acid है, ये salicylic acid gastric irritation produce करेगा। मीन्स जब हम सैलिसाइलेट्स बॉडी में देंगे, सपोज करेंगे हमारे पास जो सॉल्ट है वो Aspirin नहीं है, Acetyl Salicylic Acid नहीं है, वो क्या हमारा है, Salicylate है। तो वो जो सैलिसाइलेट्स कंपाउंड है वो salicylates compound gastric irritation produce करेंगे। एपी गैस्ट्रिक डिस्ट्रेस मीन्स जो हमारी जीआईटी का जो अपर पोर्शन है वहाँ पर ये डिस्कम्फर्ट प्रोड्यूस करेंगे और उससे nausea होगा, vomiting होगा और ये कीमो ट्रिगर जोन को स्टिमुलेट करेंगे। और जब कीमो ट्रिगर जोन को स्टिमुलेट करेंगे तो वहाँ जो इफेक्ट आएगा that is the nausea and vomiting. अब आपके दिमाग में फिर एक प्रश्न आ रहा होगा कि what is the C T Z. C T Z का मतलब होता है कीमो ट्रिगर जोन। ये हमारे ब्रेन के अंदर सी टी जेड पाई जाती हैं और कोई भी फैक्टर, जो फैक्टर इस सी टी जेड को स्टिमुलेट कर देगा वो फैक्टर हमारे बॉडी में vomiting प्रोड्यूस करता है। मीन्स कि जो एस-, जो Salicylate है वो Salicylate सी टी जेड को स्टिमुलेट करती है और जब सी टी जेड को स्टिमुलेट करेंगे तो वहाँ पे वो nausea and vomiting tendency produce करेंगे। अब हम जब हम Acetyl Salicylic Acid का यूज़ करते हैं तो Acetyl Salicylic Acid के द्वारा जीआईटी के अंदर Salicylic Acid का फॉर्मेशन नहीं होगा या बहुत ही कम होगा। नतीजा क्या होगा कि ये जो इसका साइड इफेक्ट्स हैं ये साइड इफेक्ट्स कम आएंगे in case of the aspirin. लेकिन जब हम कोई दूसरा Salicylates यूज करेंगे एज ए Antipyretic और Anti-Inflammatory, तब उस कंडीशन में ये इफेक्ट प्रोड्यूस हो सकती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल कि एंशिएंट एज में हम लोगों ने क्या पढ़ा कि जो विलो ट्री की बार्क थी, ये विलो ट्री की बार्क यूज किया जाता था एज ए Antipyretic एजेंट। अब इस विलो ट्री के अंदर क्या किसी केमिकल थी जो एंटीबायोटिक इफेक्ट प्रोड्यूस कर रही थी, that is the Salicylate, और किस फॉर्म में, तो in the form of Salicin. Means कि जब हम विलो ट्री बार्क को कंज्यूम करेंगे या उसके एक्सट्रैक्ट को कंज्यूम करेंगे तो ये सारी इफेक्ट बहुत क्विकली प्रेसिपिटेट होगा, बहुत क्विकली अपीयर होगा। लेकिन जब हम Acetyl Salicylic Acid का यूज करेंगे तो उस कंडीशन में चूंकि यहाँ पे ये डायरेक्ट Salicylate नहीं है, ये Acetyl Salicylic Acid है जो Salicylic Acid को रिलीज नहीं करेगी या बहुत कम करेगी, नतीजा क्या होगा कि ये जो इफेक्ट है ये इफेक्ट कम आएंगी In the acetyl salicylic acid, and that's why aspirin is more better than its natural precursor, that is the willow bark or any other natural source, vegetable, fruits or plant, tree, leaf that contain the salicylates. तो समझ गए होंगे कि अब ये Aspirin क्यों ज़्यादा वंडर, क्यों ये वंडरफुल ड्रग है, क्यों ये मिरेकल ड्रग है, क्योंकि यह एक ऐसा ड्रग है जो सिंथेटिक ड्रग होते हुए भी अपने नेचुरल काउंटर पार्ट से ज़्यादा बेटर है। जबकि कंसेप्शन क्या होता है कि जो नेचुरल ड्रग्स होती हैं उसकी साइड इफ़ेक्ट्स कम होती हैं और सिंथेटिक ड्रग्स होती हैं उसकी साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा होती हैं। लेकिन इस ड्रग की, इस Aspirin की, इस Acetyl Salicylic Acid की जो साइड इफेक्ट है वो कम है compare to its natural counterpart. हम डोज को इंक्रीज करेंगे, इन्फ्लामेटरी डोज को करेंगे। हम लोग पढ़ चुके हैं कि वहाँ पर ये कार्बन डाइऑक्साइड के एक्सक्रीशन को इंक्रीज कर देगा, सी एन एस को, रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्टिमुलेट कर देगा और जो हमारी जो रेस्पिरेटरी रेट है उस रेस्पिरेटरी रेट को भी ये इंक्रीज कर देगा। और ज़्यादा डोज करेंगे तो जो हमारी जो कार्डियक आउटपुट है वो कार्डियक आउटपुट इंक्रीज हो जाएगी, ब्लड वेसल्स डायलेट हो जाएंगे। अब प्रश्न ये आ गया कि वहाँ तक का तो हम लोगों ने एक्सप्रेशन स्टडी कर लिया, एक्सप्लेनेशन स्टडी कर लिया कि वो क्या-क्या प्रोड्यूस कर रही हैं और उसका क्या-क्या रीजन है। अब यहाँ पर एक वर्ड आ गया कि ये वैसोडाइलेशन प्रोड्यूस करता है, जबकि इसके पहले हम लोगों ने ये वैसोडाइलेशन वर्ड का यूज नहीं किया कि Aspirin वैसोडाइलेटर की तरह भी काम करता है। ये लार्ज डोज में वैसोडाइलेशन इफेक्ट प्रोड्यूस करता है। इस पॉइंट को समझने के लिए फिर से हम अपने पिछले स्लाइड्स पे जाते हैं जहां पे हम लोगों ने ये स्टडी किया था regarding biosynthesis of the prostaglandins. अब देखिए यहाँ हम बायोसिंथेसिस ऑफ प्रोस्टाग्लैंडिन स्टडी कर रहे हैं, उसमें ये देखा कि जब प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसाइज हो रही थी तो वहाँ पे दो तरह के केमिकल बने। एक को हमने ग्रुप में रखा कि प्रोस्टाग्लैंडिन्स और दूसरे को हमने क्या रखा, थ्रोम्बोक्सेन। जो थ्रोम्बोक्सेन था ये क्या-क्या काम कर रहा था कि प्लेटलेट्स को एग्रीगेट कर रहा था, ब्लड वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट कर रहा था, वस्कुलर मसल्स के प्रोलिफरेशन कर रहा था, मीन्स वहाँ ब्लड के सर्कुलेशन को इंक्रीज कर रहा था और प्रो एथेरोजेनिक स्टेप प्रोड्यूस कर रहा था। चलिए हमें यहाँ पे मेन देखना क्या है, that is the vasoconstrictor. Means कि जब कोई भी स्टिमुली जो थ्रोम्बोक्सेन को सिंथेसाइज करेगी वो ब्लड वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट करेगी।
और हमने क्या स्टडी किया कि जो Aspirin है वो Aspirin इन दोनों के सिंथेसिस को ब्लॉक करती है, मीन्स थ्रोम्बोक्सिन के सिंथेसिस को भी ब्लॉक करेंगी और प्रोस्टाग्लैंडीन के सिंथेसिस को भी ब्लॉक करेंगी। कैसे? तो by blocking arachidonic acid conversion into the prostaglandin, कि एराचिडोनिक एसिड को प्रोस्टाग्लैंडीन में कन्वर्ट नहीं होने देगा। और जब प्रोस्टाग्लैंडीन इस स्टेज पे ही कन्वर्शन नहीं होगा तो जो आगे का स्टेप्स है नेचुरल है कि वो स्टेप से नहीं आएगा और हमारे बॉडी में थ्रोम्बोक्सिन का लेवल जो होगा वो लेवल कम हो जाएगा। नतीजा कि जो ये वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन प्रोड्यूस कर रही थी ये वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन अब नहीं होगी, और जब वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन नहीं होगी तो क्या इफेक्ट आएगा? That is the vasodilation. और इस तरह से हम लोगों ने ये देखा कि जो हमारा Aspirin है वो Aspirin एक और इफेक्ट प्रोड्यूस कर रहा है, that is the vasodilation. लेकिन ये जो वैसोडाइलेशन इफेक्ट है this is not a useful effect है, this is the side effect of the aspirin. अब ये वैसोडाइलेशन साइड इफेक्ट कैसे है उसको हम लोग देखते हैं। साइड इफेक्ट कैसे है? बहुत आसान है कि जब ये ब्लड वेसल्स को वैसोडाइलेट करेगा, इसका मतलब क्या हो गया कि हमारी जो ब्लड प्रेशर है वो ब्लड प्रेशर डिक्रीज हो जाएगी। और जब ब्लड, ब्लड प्रेशर डिक्रीज होगी तो हमारी जो हार्ट में सफिशिएंट ब्लड पंप नहीं होगा और वहाँ पे कॉन्जेस्टिव हार्ट फेलियर हो जाएंगे। मीन्स एक तरफ तो ये कार्डियक आउटपुट को इंक्रीज कर रहा है और दूसरी तरफ ये वैसोडाइलेशन भी प्रोड्यूस कर रहा है। उस नतीजा क्या होगा कि हार्ट कंफ्यूज हो जाएगा और वहाँ पे हम कहेंगे that is the C H F precipitate हो जाएगा, मीन्स कार्डियक हार्ट फेलियर हो सकती है। क्लियर बात ये? तो हम लोगों ने ये देखा। और एक और साइड इफेक्ट है, हम लोगों ने क्या वहाँ पे देखा कि ये प्लेटलेट्स को एग्रीगेट नहीं होने देती है, means it act as a anti platelets. अब एंटी प्लेटलेट्स, जब प्लेटलेट्स का एग्रीगेशन नहीं होगा और प्लेटलेट्स का एग्रीगेशन की आवश्यकता होती है कब? जब हमें ब्लड को क्लॉट करवाना है एक्सटर्नल सरफेस। सपोज करें कि हमारे ब्लड में कहीं कट लग गया, हमारे स्किन पे कहीं कट लग गई, उस कंडीशन में वहाँ पे bleeding स्टार्ट हो जाती हैं। और जब वहाँ पे bleeding स्टार्ट होंगी तो हमारे बॉडी का एक नेचुरल मैकेनिज्म होता है कि ब्लड का क्लॉटिंग हो जाएगा और ब्लड का जो लॉस है वो स्टॉप हो जाएगा, ब्लड का लॉस बंद हो जाएगा। अब यदि हमने किसी पेशेंट को Aspirin दे रखा है तो उस कंडीशन में क्या होगा कि प्लेटलेट्स तो काम नहीं करेंगे और उसके बॉडी में कट लग गई तो जो bleeding स्टार्ट होगा तो वो bleeding जो होगा वो bleeding बंद नहीं होंगी, वो bleeding टाइम जो होगा वो bleeding टाइम इंक्रीज हो जाएगा। मीन जो उसको क्लॉट होने में ज़्यादा टाइम लगेगा। अब यहाँ पे एक बात और ध्यान देने वाली है कि जो Aspirin है इसका यूज हम लोगों ने किया था, it act, it is used in the dysmenorrhoea. और डिसमेनोरिया का हम लोगों ने क्या डेफिनेशन दिया कि पेनफुल bleeding, कि जब मेंस्ट्रुएशन साइकिल के समय बॉडी के अंदर, लेडीज़ के अंदर पेनफुल bleeding हो रही होती हैं, तब उसे हम लोग कहते हैं इस is, it is the dysmenorrhoea. और डिसमेनोरिया को कंट्रोल करने के लिए जो बेस्ट मेडिसिन रिकमेंड किया गया that is the Aspirin. अब देखिए यहाँ पर ये तो बेस्ट मेडिसिन है टू कंट्रोल डिसमेनोरिया, लेकिन यदि हमने इसका एक्सेस यूज कर लिया उस समय क्या होगा कि जब लेडीज़ के अंदर मेंस्ट्रुएशन साइकिल में bleeding हो रही होंगी तो वहाँ पे क्लॉटिंग नहीं होगी, जो ब्लड होगा वो थीन हो चुका होगा और जो bleeding स्टार्ट होगा वो bleeding फिर बहुत ज़्यादा हो जाएंगी। मीन्स आपने इस ड्रग का यूज़ करके पेन को तो ठीक कर लिया, डिसमेनोरिया को कंट्रोल कर लिया, लेकिन चूंकि ब्लड थिन हो गई, वहाँ पे क्लॉटिंग का कोई गुंजाइश नहीं है, उस नतीजा में मेंस्ट्रुएशन पीरियड में जो bleeding होगी वो bleeding ज़्यादा हो जाएगी। इसलिए हम डिस्मेनो Aspirin का यूज कर सकते हैं during the menstruation pain, during dysmenorrhoea, लेकिन हम इस बात का ध्यान रखना है कि हमें इसका एक्सेस यूज नहीं करना है। यदि हम एक्सेस यूज करेंगे तो एक्सेस ब्लड लॉस हो सकता है ड्यूरिंग द पीरियड। तो इस तरह से हम लोगों ने ये जाना कि जो हमारी Aspirin है, इस Aspirin का क्या थेराप्यूटिक इफेक्ट है, क्या साइड इफेक्ट्स है। अब हम लोग आते हैं अपने इस Toxic Effect पे। जो Toxic Effect है उस Toxic Effect को हम लोग कहते हैं it is the salicylism, it is called salicylism.